हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel anoop study में। आज हम लोग शुरू करेंगे प्रश्न नंबर जो है कि आपका 21 से जो है कि 36 तक के प्रश्नों का सलूशन कराया जाएगा। इसमें जो है कि इस वीडियो में सभी प्रश्नों को जो है कवर किया जा रहा है, यानी कि 21 से लेकर के जो है कि 36 तक के प्रश्नों का सलूशन कराया जाएगा इसी वीडियो में। और इस चैप्टर का जो है कि आपका ये तीसरा वीडियो है और अभी तक का उन वीडियो को आप नहीं देख पाए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जाकर आप वहाँ से भी देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाइएगा। प्लेलिस्ट में जो है प्रत्येक दिन का वीडियो वहाँ पे सेव किया गया है, वहाँ पर जो है डेट वाइज वीडियो आपको वहाँ से मिल जाएगा। चलिए हम लोग शुरू करते हैं जो है कि प्रश्न नंबर 21। तो प्रश्न नंबर 21 है क्या, जरा ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर कह रहा है प्रश्न नंबर 21 कि एक पिरामिड तथा एक बेलन के आधार के क्षेत्रफल समान है। देखिए पहले हम ग्राफ द्वारा समझा देते हैं। एक यह बेलन है, ठीक है, यह एक बेलन है और एक इसी में जो है कि पिरामिड बनाया जा रहा है। यहाँ से क्या बनाया जा रहा है, पिरामिड है ऐसे, ठीक है। अब ये कह रहे हैं दोनों का जो आधार है, दोनों का आधार सेम है, यानी एक ही आधार पर है और क्षेत्रफल भी क्या है इसका समान है। तो नीचे वाला क्षेत्रफल इसका क्या होगा, समान होगा कि नहीं होगा। अब देखिए आधार के क्षेत्रफल समान है, ठीक है, इसका मतलब दोनों का आधार एक है तभी तो समान होगा। और कह रहे हैं कि उसकी ऊंचाई भी समान है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो आपकी हाइट है, यहाँ से यहाँ तक हाइट जो है, बेलन की यदि हाइट एच हो तो इसकी जो हाइट है, यानी कि इस पिरामिड की भी हाइट कितनी होगी, एच होगी, यानी कि ऊंचाई भी समान है और इसका जो आधार का क्षेत्रफल है वो भी क्या है, समान है। तो कह रहे आयतनों का अनुपात, तो बस कुछ नहीं करना है, सिंपल फार्मूला है, आयतनों का अनुपात। आयतनों का अनुपात निकालेंगे तो आयतनों का अनुपात बराबर होता है क्या, पिरामिड दिया हुआ है ना, पिरामिड, ठीक है, पिरामिड का आयतन, ठीक है, और बटा में क्या, बेलन का आयतन, ठीक है फ्रेंड्स। उम्मीद होगी ये समझ में आ रहा होगा किस तरह से ये है। आ, आपका एक बेलन दिया था पिरामिड, हाँ ठीक है, पिरामिड का आयतन और बटा में क्या, बेलन का आयतन। तो पिरामिड का आयतन क्या होता है, एक बटा में तीन होता है गुणे, सॉरी एक बटा में तीन, एक बटा में तीन गुणे आपका क्षेत्रफल होता है। तो यहाँ पर मैं क्षेत्रफल लिख दे रहा हूँ, गुणे क्या, ऊंचाई, ठीक है, और डिवाइड बाई आपका हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, बेलन के लिए आपका होगा पाई आर स्क्वायर इंटू क्या, एच। ध्यान दीजिएगा दोनों की हाइट समान है, दोनों की हाइट क्या है, समान। तो ये जो आपका पाई आर स्क्वायर है यह बेलन का क्या कहलाता है, क्षेत्रफल कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा क्षेत्रफल से क्षेत्रफल ये क्या होगा, कट जाएगा। ध्यान दीजिएगा और यहाँ से हाइट से हाइट क्या होगी, कट जाएगी, क्योंकि दोनों की हाइट सेम है, तो जितनी ऊंचाई इसकी होगी उतनी ऊंचाई इसकी भी होगी। तो ये आपका कट गया, तो आपका हो गया एक बटा में कितना, तीन, यानी कि अनुपात की बात करें तो एक संबंधी कितने का हुआ, तीन का हुआ। ये रहा हम लोग क्या आंसर, यानी कि आयतनों का यदि अनुपात जो है कि फाइंड किया जाए, बेलन और जो है कि पिरामिड के आयतनों का अनुपात यदि निकालते हैं तो आपका मिला एक संबंध है तीन का, जो कि आपका इक्कीस, क्वेश्चन नंबर इक्कीस का जो है कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट मिल रहा है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस का जो है कि ऑप्शन नंबर क्या है, डी आपका करेक्ट है। फ्रेंड्स उम्मीद होगी कि ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से हम लोग आसानी से सोल्यूशन कर लिए हैं। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस की तरफ। क्वेश्चन नंबर बाईस का सोल्यूशन हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, अभी जो है हम लोग सोल्यूशन किए हैं ना आधार के क्षेत्रफल के लिए पाई आर स्क्वायर होता है, तो वही हम लोग को सिर्फ सेम जो है कि फार्मूला लेकर चलना है। कह रहे हैं कि एक शंकुआकार पर्वत की तिर्यक ऊंचाई, एक जो है पर्वत है जो शंकुआकार है, देखिए मैं यहाँ पर शंकु एक बना दे रहा हूँ, ये आपका जो पर्वत है ये जो कैसा है, शंकु के आकार का है, ठीक है। और इसमें आपको दिया है कि तिर्यक ऊंचाई, ये जो आपकी तिर्यक हाइट है ना, यह टू पॉइंट कितने की है, फाइव की है, ठीक है। यहाँ से हम लोग यहाँ केंद्र पे लंब डाल सकते हैं, यहाँ से ऐसे ऐसा बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा, ये आपका केंद्र हो जाएगा। लेकिन आगे क्या कर रहा है, कहीं तिर्यक ऊंचाई उसके आधार का क्षेत्रफल, ये जो आपका आधार है इसका जो टोटल क्षेत्रफल है, यहाँ पर देखिए आधार का क्षेत्रफल जो है आपका दिया हुआ है कितना, देखिए आधार का क्षेत्रफल आपका दिया हुआ है, प्रश्न में आपका दिया हुआ है, आपको दिख भी रहा होगा कि 1.54 आपका क्षेत्रफल दिया हुआ है। लेकिन हम लोग का आधार का क्षेत्रफल का फार्मूला, फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर होता है और वन पॉइंट क्या फाइव फोर, और यदि पाई का मान रखते हैं बाईस बटा में सात, ठीक है, ये पाई का मान रखेंगे बाईस बटा में सात रख करके यदि सोल्यूशन आप करते हैं तो आपका आर स्क्वायर बराबर मिलेगा, टोटल मान, टोटल मान आपका मिलेगा जीरो पॉइंट फोर नाइन, ठीक है। आप जो है पाई का मान बाईस बटा में सात रख करके सोल्यूशन करके देख सकते हैं, यहाँ से आर बराबर हो जाएगा जीरो पॉइंट क्या सेवन, यानी कि जो त्रिज्या हम लोग फाइंड हो गई जीरो पॉइंट कितने की, सेवन की, ठीक है। तो इसमें आपसे क्या करें, करें पर्वत की ऊंचाई निकालिए, जो पर्वत है ये जो है आपकी हाइट कितनी है, तो मान लेंगे ये हाइट कितनी है एच। तो देखिएगा क्या क्या हम लोग को फाइंड हो चुका है। देखिए ये जो है आपका तिर्यक ऊंचाई फाइंड हो गई है। इसके बाद हम लोगों का क्या पता हुआ है, ऊंचाई पता हो गई है, ठीक है। तो ऊंचाई पता, तिर्यक ऊंचाई पता हुई है, त्रिज्या मालूम हो गई तो हाइट निकाल सकते हैं ना पाइथागोरस प्रमेय से। एच बराबर क्या होता है, मैं इधर हल कर देता हूँ, ठीक है। एच बराबर हो जाएगा अंडर रूट में कर्ण का स्क्वायर यानी 2.5 का स्क्वायर हो जाएगा माइनस आधार का स्क्वायर यानी कि 0.7 का क्या स्क्वायर, तो यहाँ से हो जाएगा इसका छः दशमलव दो पाँच हो जाएगा और माइनस जीरो पॉइंट सेवन का, देखिए जीरो पॉइंट सेवन का स्क्वायर करेंगे तो यही आपका आएगा जीरो पॉइंट कितना फोर नाइन, ठीक है, अंडर में, ठीक है। यहाँ पर छः दशमलव दो पाँच है, यदि घटाते हैं तो आपका टोटल मान हो जाएगा पाँच दशमलव सात आपका छः हो जाएगा। और हम लोग जो है कि पाँच दशमलव छः का यदि वर्गमूल निकालते हैं तो हाइट बराबर हो जाएगा दो दशमलव चार के एम किलोमीटर। देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, सभी मान किलोमीटर में दिया हुआ था तो हम लोग का जो भी मान आएगा आपका किस में आएगा, किलोमीटर में। यानी जो हाइट है पर्वत की, उसकी हाइट पर्वत की है दो दशमलव चार किलोमीटर। और हम लोग ऑप्शन की बात कर लें तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट मिल रहा है। ऑप्शन नंबर क्या है, बी आपका करेक्ट है, दो दशमलव चार किलोमीटर की जो है टोटल पर्वत की हाइट आपकी होगी। उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। तो चलिए इस तरह से हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर जो है कि तेईस की तरफ। कि क्वेश्चन नंबर तेईस का सोल्यूशन हम लोग कैसे करते हैं जरा वो भी ध्यान में दीजिएगा, ठीक है, ध्यान में रखिए कैसे जो है तेईस क्वेश्चन नंबर तेईस का सोल्यूशन मैं करा रहा हूँ, ठीक है। उम्मीद होगी ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। बहुत सिंपल सा ये सवाल रहा, यानी कि दोनों ही सवाल, दोनों ही सवाल जो था आपका बहुत जो है कि छोटा छोटा सवाल था। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर तेईस में आपको कुछ नहीं करना है ज़्यादा, ठीक है, सिर्फ फार्मूले पे आपको पुट कर देना है। करें कि एच ऊंचाई वाले बेलन के वक्र पृष्ठ तथा समान वृत्ताकार, देखिए दोनों का वृत्ताकार जो है भाग समान है, आधार क्षेत्रफल के शंकु जिसकी तिर्यक ऊंचाई एच बाई टू है कि वक्र पृष्ठ का अनुपात। तो हम लोग दोनों का अनुपात निकालना है, बेलन के और जो शंकु का वक्र पृष्ठ है उनका अनुपात निकालना है। तो देखिए शंकु के लिए हाइट आपकी होगी एच बाई टू दिया हुआ है और बेलन के लिए आपकी हाइट यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ, बेलन के लिए आपकी हाइट जो है कितनी है, एच आपका खुद दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर करें कि वक्र पृष्ठ का अनुपात, तो यहाँ पर हम निकालेंगे कि वक्र पृष्ठ का अनुपात, ठीक है, वक्र पृष्ठ का अनुपात बराबर हो जाएगा, मैं यहाँ पर लिख लेता तो अच्छा रहता, चलिए इधर ही लिख लेते हैं, बेलन का का वक्र पृष्ठ, यहाँ पर उम्मीद होगी दिख रहा होगा, ठीक है, बेलन का वक्र पृष्ठ और बाटा में आपका हो जाएगा शंकु, शंकु का वक्र पृष्ठ, ठीक है, बेलन का वक्र पृष्ठ बटा में शंकु का क्या, वक्र पृष्ठ। तो बेलन का जो वक्र पृष्ठ है आपका क्या होता है, टू पाई आर एच होता है, हाइट तो वही है ना, शंकु का वक्र पृष्ठ होता है पाई आर एच होता है, पाई आर एच, लेकिन एच जो हाइट है इसकी एच बाई कितनी है, टू है, ठीक है ना, एच बाई कितना टू, तो एच से एच यानी पाई आर एच से पाई आर एच कैंसिल हो जाएगा, दो ऊपर चला जाएगा, यानी कितना हो जाएगा दो दूनी के चार बाटा में कितना एक, यानी कि आपका हो जाएगा चार संबंध कितने का एक का, यानी कि अनुपात आपका बन गया चार संबंध कितने का एक का। तो क्वेश्चन नंबर तेईस का जो है हम लोग ऑप्शन की बात कर लें फ्रेंड्स, तो क्वेश्चन नंबर तेईस का जो है कि ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट मिल रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट होगा, आपका हो जाएगा चार दशमलव चार, सॉरी दशमलव नहीं, चार संबंध एक का अनुपात आपका हुआ। उम्मीद होगी बिल्कुल आपको समझ में आ गई। ये दो ऊपर चला जाएगा, दो दूनी के चार होगा, हर में क्या बच जाएगा एक, ठीक है, यानी कि आपका जो है कि चार संबंध एक का अनुपात फाइंड हुआ। तो चलिए हम लोग इस तरह से बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर जो है कि हम लोग चौंतीस के तर, सॉरी चौबीस की तरफ बढ़ते हैं कि क्वेश्चन नंबर चौबीस का सोल्यूशन कैसे किया जा रहा है, जरा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर एक बात याद रखिएगा, ये जो हाइट थी ना पाई आर एल होता है ना, पाई आर एल, ठीक है, यानी कि एल क्या है तिर्यक ऊंचाई है ना। अरे भाई यहाँ पर जब मैं एच लिख दिया था तो ऐसे मत समझिएगा कि ये आपकी सीधी हाइट है, ये जो आपका एच यहाँ पर थोड़ा बना लीजिएगा नहीं है तो एल बराबर है एच बाई क्या टू, ये तिर्यक ऊंचाई के लिए, ये नहीं कि आप लोग तुरंत एच हाइट आप सीधा मत समझिएगा, वो तिर्यक के लिए, यानी कि पाई आर एल होता है ऐसे, ठीक है, पाई आर एल, लेकिन हम लोग वहाँ पे एच रख दिए तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। शंकु के आयतन के लिए रखेंगे क्या पाई आर क्या एल रखेंगे, जबकि ये एल बराबर आपका क्या था, क्या था एच बाई टू, ठीक है ना, वो तिर्यक ऊंचाई के लिए था। यहाँ पे ये नहीं समझना कि आपकी हाइट है, ये सीधी हाइट नहीं है, ठीक है, तिर्यक ऊंचाई होती है। चलिए उम्मीद होगी समझ में आ गया है। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग चौबीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौबीस क्या है जरा उसको भी समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चौबीस को मैं सोल्यूशन करा दिया हूँ, सिर्फ आपको ग्राफ बनाकर हल करना है, फार्मूले पे बस जो है कि मैं रख दिया हूँ, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर जो है कि यदि हम लोग जो है कि पिरामिड का आयतन निकालेंगे तो फार्मूला बनता ही एक बटा में तीन आधार का क्षेत्रफल गुणे क्या ऊंचाई। आप लोग जो है फार्मूला स्क्रीन पे दिया गया है, आ, दिया गया था, आप लोग स्क्रीनशॉट करके याद भी कर लिए होंगे। ये तो आपका फार्मूला जो है कि पिछले क्वेश्चन में आ चुका है, इसके पिछले वाले वीडियो में आपको याद भी होगा। करे किसी पिरामिड के तीन आसनन कोरे परस्पर एक लंब है, ये जो आपके आसनन जो कोरे, कोरे हैं एक दूसरे के क्या है, ये लंब आपके हैं, ठीक है। इसके बाद कह रहा है कि जिसकी लंबाई है तीन सेमी, चार सेमी और पाँच सेमी है, ये तीन सेमी है, ये चार सेमी है, कितनी है पाँच सेमी, ठीक है। ये हाइट के काम करेगा पाँच सेमी जो है उसका आयतन क्या है, तो पिरामिड का आयतन बराबर है एक बटा में तीन आधार गुणे ऊंचाई गुणे आधार, आधार का क्षेत्रफल गुणे क्या ऊंचाई, ठीक है। तो यहाँ पर एक बटा में तीन गुणे, अब एक बटा में दो गुणे यहाँ पर देखिए चार, ये जो आपके हैं चारों भुजाएं आपकी, जो आपका एक आधार का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, एक बटा में दो आधार गुणे ऊंचाई होता है ना, तो एक बटा में दो आधार गुणे क्या ऊंचाई, ठीक है। तो एक बटा में दो हो गया आपका चार गुणे कितना तीन, ये चार का है, ये कितने का है तीन का है, और यहाँ पर हो गया देखिए ये आपका नाइन्टी डिग्री नहीं समझ में आया? यहाँ पर देखिए ये 90 डिग्री का बन रहा है तो आपका ऐसे बनेगा, 90 डिग्री का बनना है तो ये आपका तीन का होगा, ये कितने का होगा, चार का। तो ये आपका आधार हो गया, ये क्या हो गया, ऊंचाई हो गई, यानी वही लिखा गया है तो तीन बटा में चार, एक बटा में दो, आधार गुणे क्या ऊंचाई आपकी होती है और गुणे क्या ऊंचाई, ठीक है। पिरामिड की हाइट यानी कि आपका पूरा टोटल जो हाइट है आपकी कितनी है, पाँच की है। उम्मीद होगी अब तो समझ में आ गया होगा। चलिए इसके बाद यहाँ पर हम लोग सोल्यूशन कर देंगे तो आपका दो दूनी के चार हो गया, तीन से तीन कट जाएगा, पाँच दूनी कितना, दस सेंटीमीटर क्या क्यू, यानी कि पिरामिड का जो आयतन है आपका हो गया दस सेंटीमीटर क्यू का हो गया, ठीक है। उम्मीद होगी समझ में आ गया है। चलिए बढ़ते हैं ऑप्शन की बात कर ले तो हम लोग का ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट मिल रहा है। ऑप्शन नंबर क्या है, ए आपका करेक्ट है, दस सेंटीमीटर क्यू, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर समझ में आया कि नहीं आया? ये आधार का क्षेत्रफल, ठीक है, एक बटा में दो आधार गुणे ऊंचाई होता है ना, ये आपका त्रिभुज ऐसे समझ सकते हैं। ये 90 डिग्री का बन रहा है तो ये आपका चार होगा, ये कितना होगा, आपकी हाइट तीन की होगी, ठीक है। उम्मीद होगी समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 25 का सोल्यूशन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 का सोल्यूशन हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है। प्रश्न नंबर 25 है कि एक लंब पिरामिड का आधार 6 जो है कि मीटर भुजा का समबाहु त्रिभुज है, यदि इसकी पार्श्व कोर 5 मीटर के है तो उसका संपूर्ण पृष्ठ वर्ग मीटर में होगा। यहाँ पर देखिए मैं सोल्यूशन करा दिया हूँ, पहले चित्र को समझिए। ये आपका पहले एक समबाहु त्रिभुज बनाया गया, ध्यान दीजिएगा, जिसकी तीनों बीमाएं क्या हैं बराबर। तो ये भी बीमा आपकी छह, यानी कि ए बी और ये क्या हो गई, सी हो गई, ठीक है। ये समबाहु त्रिभुज है जिनकी तीनों बीमाएं क्या हैं बराबर है। इसके बाद क्या किया गया है, कह रहे कि ये पार्श्व जो आपकी पार्श्व कोर यानी कि जो पार्श्व कोर है ये कितने की है, पांच पांच की है पार्श्व कोर, ठीक है। इसके बाद हम लोग को क्या ये सबसे जो है कि इस पे क्या डाल दिया गया, लंब डाल दिया गया है। हम लोग पता है जब लंब डालेंगे तो ये जो है आपको आपकी जो है कि इन भुजाओं को कितने बराबर भागों में बांटेगा, दो भागों में, तो ये तीन का हो जाएगा, ये भी कितने का, तीन का। तो यदि हम लोग ये आपकी ये आप काम करेगा तिर्यक ऊंचाई का, किसका, तिर्यक जो है कि आपकी ऊंचाई का काम करेगा। किस तरह से जरा समझ लीजिए। देखिए ये आपका एक जो है पिरामिड सपोर्ट सपोर्टेड मान लीजिए, ठीक है। ये ये आपकी पार्श्व कोर है, ये आपकी पार्श्व कोर है, ये आपकी जो पार्श्व कोर है पाँच की है, ये भी पाँच की है भी है। और यहाँ से जो है कि हम लोग इस पे क्या डाल देंगे, लंब। हम लोग जानते हैं कि ये जो आपकी बीमा यहाँ से यहाँ तक जो जो लंबाई है ये कितने की है, छः की, तो ये तीन का होगा कि नहीं होगा, यहाँ से यहाँ तक तीन का होगा। अब ये लंब है तो ये नब्बे डिग्री का बनेगा, यानी कि हम लोग को इसको पता करना है, ये फाइव मालूम हो गया, ये थ्री मालूम हो गया, इसको हम लोग पता करना है तो पाइथागोरस प्रमेय से निकाल सकते हैं ना, ठीक है। यही आपकी तिर्यक क्या होती है, ऊंचाई होती है। तो उम्मीद होगी कि बिल्कुल आपको तो अब समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो वही आपका इसमें काम किया गया है। तो ये पांच है, ये तीन हो गया, तो आसानी से तिर्यक ऊंचाई निकाल सकते हैं। तो चलिए अब आते हैं इस टॉपिक पे। अब देखिए पार्श्व पृष्ठ बराबर फार्मूला होता है, संपूर्ण पृष्ठ बराबर होता है पार्श्व पृष्ठ और प्लस क्या आधार का क्षेत्रफल, यानी पार्श्व पृष्ठ का क्षेत्रफल चाहिए और प्लस क्या आधार का क्षेत्रफल। तो आधार का क्षेत्रफल ये समबाहु त्रिभुज है ना। अब समझिए अब यहाँ से आपका हो जाएगा एक बटा में तीन। और पार्श्व पृष्ठ का भी फार्मूला होता है, एक बटा में तीन आधार का परिमाप गुणे क्या तिर्यक ऊंचाई, ये पार्श्व पार्श्व पृष्ठ का फार्मूला है। अब प्लस आपका क्या आधार का क्षेत्रफल। अब यहाँ से देखिए एक बटा में दो आधार का परिमाप, ये जो आपका आधार है इसका यदि हम लोग परिमाप निकालते हैं तो भुजाएं कितनी है समबाहु त्रिभुज में, तीन होती है, गुणे क्या ए यानी कि भुजा, यानी कि तीन ए होता है, ऐसे समझ लीजिए, यानी कि तीन गुणे ए यानी कि तीन गुणे भुजा। तो भुजा आपकी छह की है तो छह हो गया, तीन है तो तीन रख दिए। अब उम्मीद होगी समझ में आ गया है ये, ठीक है, यही आपका तीन गुणे छह किया गया है गुणे। अब तिर्यक ऊंचाई की बात करें, यही ना आपकी तिर्यक ऊंचाई है, जो लंब निकालेंगे आपकी तिर्यक ऊंचाई का काम करेगा कि नहीं, ये भी आप बताए हैं ना इसमें। इस पिरामिड पिरामिड के लिए आपकी क्या होगी, तिरछी ऊंचाई होगी, ठीक है। तो तिरछी ऊंचाई के लिए यानी कि लंब हम लोग निकालेंगे तो कर्ण का स्क्वायर माइनस क्या आधार का स्क्वायर होगा, तो वही आपका निकला गया है, निकाला गया है, यहाँ से हो जाएगा कर्ण का स्क्वायर माइनस क्या आधार का स्क्वायर। और आधार का यदि क्षेत्रफल फाइंड करते हैं, इसके आधार का यदि क्षेत्रफल फाइंड करते हैं, जो समबाहु त्रिभुज बना है उसका यदि क्षेत्रफल फाइंड फाइंड करते हैं तो कर्ण में तीन बटा में चार भुजा का क्या होता है, स्क्वायर होता है। फार्मूला पत, पता है ना, कर्ण में तीन बटा में चार होता है क्या भुजा का स्क्वायर। उम्मीद है ये तो समझ में आ गया है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आपका हो जाएगा अब मल्टीप्लाई, यहाँ पर छत्तीस अठारह हो गया, गुणा कर देंगे तो अठारह बटा में ये दो है तो दो गुणे, अब ये पाँच पच्चीस पच्चीस हो जाएगा, यहाँ पर ध्यान दीजिए पच्चीस माइनस क्या तीन तिली के नौ, और पच्चीस में से नौ घटा देंगे तो सोलह होगा, और सोलह का वर्गमूल चार हो जाएगा, ठीक है। और ये प्लस छः छः के छत्तीस करने में तीन बटा में कितना चार। अब यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर दो दूनी के चार, अठारह का अठारह, अठारह दूनी छत्तीस हो जाएगा, ये हो जाएगा नौ चौको छत्तीस, यानी चार नौ छत्तीस, नौ कड़ी में कितना तीन, और ये हो जाएगा क्या छत्तीस। और यहाँ से इन दोनों में कॉमन क्या है, ना कॉमन है, ना कॉमन है, तो नौ चौको छत्तीस हो गया, प्लस क्या कड़ी में तीन, यानी कि इतना वर्ग मीटर, यानी कि यही आपको मीटर में चाहिए फाइंड कर रहा है, ठीक है। यानी जो है कि वर्ग मीटर में फाइंड करने के लिए कह रहा था, तो हम लोग फाइंड कर लिए ना। उम्मीद है ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। और जो है कि हम लोग प्रयोग जो अभी किए हैं, यानी ग्राफ जो है चित्र पे हम लोग जो समझे हैं, अभी इस पिरामिड पे जो समझे हैं, वही जो है आपका प्रोसेस इसमें जो है कि आपको लोग लगभग समझ में आ भी गया होगा, क्योंकि आपका पिरामिड पिरामिड में समझाया गया है कई बार इस तरह से, ठीक है ना। चलिए उम्मीद होगी ये समझ में आ गया है। और हम लोग जरा ऑप्शन की बात कर लें, क्वेश्चन नंबर पच्चीस में ऑप्शन जो है आपका बी करेक्ट मिल रहा है, नौ कोष्टक में चार प्लस करने में तीन, नौ कोष्टक में चार प्लस करने में तीन, ये रहा आपका क्या आंसर रहा, और ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट रहा, ठीक है। तो चलिए उम्मीद होगी समझ में आ गया है। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं प्रश्न नंबर जो है कि 26 के तरफ, कि प्रश्न नंबर 26 का सॉल्यूशन हम लोग कैसे करेंगे, इसका भी सॉल्यूशन हम लोग करके देख लेते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिएगा आप प्रश्न नंबर 26 यहाँ पर सॉल्यूशन मैं करा दिया हूँ, ठीक है। आपको सिर्फ समझना है, और समझना क्या है बहुत ही सिंपल है, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा किस तरह सॉल्यूशन कराया गया है। कह रहे कि 28 सेमी व्यास की वृत्ताकार धातु की चादर से उसके केंद्र के साथ 40 डिग्री का कोण बनाते हुए बनाने वाले टुकड़े को प्रिज्म खंड के रूप में रूप में है को काटा जाता है, यानी प्रिज्म के रूप का काट कर निकाला जाता है, तो बची हुई चादर को शंकु में परिवर्तित कर दिया जाता है, तो शंकु का व्यास कितना होगा। पहले तो हमें ये चाहिए, ये पता करना होगा कि आखिर में कितना जो है, ये कोई भी वृत्ताकार चादर है तो आखिर में उसमें उससे जो है कितने जो है कितना जो है काट कर आपका निकाला जा रहा है, ठीक है। तो पहले तो वृत्ताकार चादर जो भी होगा उसकी परिधि देख लेते हैं भाई कितना दिया हुआ है। तो उसमें जो है परिधि आपकी दी गई है अट्ठाईस सेमी, अट्ठाईस सेमी व्यास की वृत्ताकार धातु की चादर, ठीक है। उसकी व्यास टोटल अट्ठाईस सेमी है और परिधि में हम लोग परिवर्तन कर देंगे तो यहाँ पर देखिए वृत्ताकार चादर की परिधि आपका दिया हुआ है टू पाई आर बराबर कितना, अट्ठाईस पाई में, ठीक है। कितना अट्ठाईस पाई आपका होगा जो भी आपका ये जो है व्यास दिया हुआ है, क्लियर है। इसके बाद यहां से परिधि बराबर होता है टू पाई आर होता है कि नहीं, तो आपका हो जाएगा अट्ठाईस पाई के बराबर। और यहां से आपका देखिए टू are, to are जो होता है यानी कि व्यास जो होता है त्रिज्या का दुगुना होता है, तो टू are को यदि एक साथ लेंगे तो व्यास डी रखा जा सकता है वहां पर, यानी कि पाई, पाई डी बराबर कितना अट्ठाईस पाई, ठीक है। या पाई से पाई कटा भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर देखिए अब यहाँ से पाई में ही छोड़ दीजिए, या नहीं है तो पाई से पाई यदि आप कटाना चाहते हैं तो कटा दीजिए, यानी कि डी बराबर कितना हुआ, चादर की जो चादर का जो व्यास हुआ आपका अट्ठाईस, ये तो आपका दिया है, ठीक है, व्यास वहां पे अट्ठाईस दिया है ना, नहीं समझ में आया तो यहाँ पर नहीं समझ में आया तो परिधि डी बराबर यहाँ पर कर लीजिए, वृत्त की परिधि खाली, वृत्त की परिधि आपकी टू पाई आर यानी कि व्यास आपका टोटल आप जो है कि परिधि निकालेंगे तो टू पाई आर में ही रहेगा, ठीक है, अब बराबर क्या अट्ठाईस पाई, और वही जो है आपका व्यास के बराबर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर हम लोग वही फार्मूला रखते हैं भाई, आ, पाई डी बराबर हो जाएगा कितना अट्ठाईस पाई, वैसे ही रहने दीजिए, या डी व्यास बराबर कितना अट्ठाईस हो जाएगा ना। देखिए यानी कि यहाँ पर ऐसे समझ लीजिए कि परिधि निकाला गया है, क्या निकाला गया है परिधि, ठीक है ना। अरे भाई परिधि आप लोग, आप लोग कंफ्यूजन हो रहा होगा, मुझे उम्मीद है कि उम्मीद है कि कंफ्यूजन हो रहा होगा आप लोगों को कैसे फाइंड किया गया है, देखिए जरा, ठीक है ना। यहाँ पर वृत्ताकार चादर की परिधि निकालेंगे तो आपका क्या होगा टू पाई आर होता है कि नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पर समझ में आ रहा है टू पाई आर. अब यहाँ से आपका परिधि हो जाएगी, पाई तो वैसे ही रहेगा, टू टू आर की जगह पर डी लिखा जा सकता है, आप पाई और डी जो है व्यास आपका कितना दिया हुआ है अट्ठाईस, यानी कि आपका हो जाए क्या अट्ठाईस पाई। अब तो समझ में आ गया है, ठीक है। जो व्यास आपका डी दिया डी का मान रखेंगे ना यहाँ पे परिधि में, तो वही परिधि फाइंड की गई है। अब तो समझ में आ गया होगा ना। चलिए यानी कि अट्ठाईस पाई आपकी परिधि हो गई ना।
अब यहाँ पर हम लोग देखिए 40 डिग्री पर जो है कि चाप कट रहा है। टोटल आपकी वृत्ताकार जो परिधि, वृत्त जो है, वृत्ताकार चादर जो है उसकी परिधि, पूरा गोलाकार जो परिधि है टोटल, ये देखिए आपका ये गोलाकार पूरा जो परिधि है ये कितने का है, 28 पाई का इतना है, ठीक है। अब यहाँ से कह रहा है कि 40 डिग्री के एंगल पर काट कर निकाल दिया जा रहा है। ऐसे जो है कि 40 डिग्री एंगल पर, एंगल पर से जो है कि एक प्रिज्म के रूप का काट कर क्या कर दिया जा रहा है, निकाल दिया जा रहा है 40 डिग्री एंगल पर, ठीक है। तो यहाँ पर 40 डिग्री एंगल पर जब काटा, काटा जाता है, देखते हैं कि ये जो चाप है, चाप की लंबाई कितनी काट कर निकाली गई है, ठीक है। तो वही आपका हो जाएगा, वही यहाँ पर चाप की लंबाई यल बराबर हो जाए थीटा बटा में 360 टू पाई आर, ठीक है। यानी कि टू पाई आर क्या है, परिधि है ना। यहाँ से आपका हो जाएगा थीटा का मान 40 डिग्री और 360 गुणे टू है तो टू, पाई है तो पाई, आर का मान कितना 14, ठीक है। त्रिज्या आपकी कितनी हो जाएगी 14, क्योंकि जब व्यास आपका भाई, आपका जो व्यास है आपका 28 दिया है तो त्रिज्या 14 की होगी कि नहीं होगी, तो यहाँ पर त्रिज्या 14 रख दी गई। अब यहाँ से सॉल्यूशन किया गया है तो यहाँ पर आया 28 पाई बटा में कितना नौ, टोटल ये क्या हुआ एल, जो लंबाई है यानी चाप की जो लंबाई है यही आपकी परिधि के बराबर होगा, समझिए, यानी यही आपका परिधि का काम करेगा, यानी कि इतने परिधि, यानी कि ये जो आपका टोटल भाग काट कर निकाला गया है 28 पाई बटा में नौ, इतना आपके जो है परिधि में, पूरे परिधि में से इतना परिधि जो है कि आपका काट कर निकाल दिया गया है, ऐसे समझिए। तो आपका पूरा परिधि इतना था, 28 पाई था, और इतना काट कर इतने परिधि जो है काट कर निकाल दिया गया। अब इतना भाई हम लोग इतना काट कर निकाल ही देंगे ना। अब मान लीजिए इतना काट कर निकल गया तो आपका शेष भाग बचेगा कि नहीं बचेगा। तो पूरे परिधि में से, पूरा परिधि में से हाई जो काट कर निकाला गया इसको यदि घटा दें तो पता चलेगा कि हाई जो बचा हुआ भाग है बाकी सब कितना है। समझे कि नहीं समझे? उम्मीद होगी बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर समझिए, ये तो आपको समझ में आया। इसके बाद शेष परिधि जो बची हुई है यानी कि 224, ये पूरा अब, अब जो परिधि बची हुई है 224 पाई बचा बटा में कितना 9, इतने परिधि जो ब-, जो है कि बचा हुआ है, इतना परिधि शेष भाग बचा हुआ है। अब इसी परिधि को जो है, इसी परिधि से जो है कि मिलाकर, यानी इसी परिधि को जो है कि आप शंकु का निर्माण किया जा रहा है, इसी परिधि से क्या शंकु का एक निर्माण किया जा रहा है। तो शंकु का देखिए, शंकु का, शंकु की आधार की परिधि जो होगी आपकी जो है कि टू पाई आर, यानी कि जो जितना शेष भाग बचा हुआ है उसके क्या बराबर है भाई, जितना परिधि बची हुई है उसी का तो शंकु बनेगा, ठीक है। यानी उसका जो शंकु के आधार की परिधि जो होगी इस बचे हुए परिधि के क्या होगी, बराबर होगी, ठीक है। तो अब आपका हो गया 224 पाई बटा में कितना 9, क्योंकि शंकु का जो भी परिधि होगा वह जो है कि बचे हुए शेष भाग के क्या होगा, बराबर होगा। अब यहाँ पर आपका हो जाएगा पाई से पाई कट हो गया है, डी बराबर आपका हो गया 224 बटा में कितना 9, ठीक है।
अब यहाँ पर डी आपको समझ में आ रहा है कहाँ से है, टू आर, यानी कि जो व्यास होता है टू आर होता है कि नहीं, त्रिज्या का दोगुना क्या होता है, व्यास, तो टू आर की जगह पर व्यास रखा जा सकता है। तो यहाँ पर व्यास बराबर हो जाएगा 224 बटा में कितना, 9, और 9 से 224 में भाग देंगे तो आपका व्यास डी बराबर फाइंड हुआ चौबीस दशमलव आपका आठ आठ सेंटीमीटर जो है आपका शंकु का व्यास बनेगा। उम्मीद होगी ये समझ में आ गया है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते रहिए। यानी चौबीस दशमलव आपका आठ आठ सेंटीमीटर। और हम लोग जो है कि क्वेश्चन नंबर 26 का जो है कि ऑप्शन की बात कर लें तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट मिल रहा है। ऑप्शन नंबर क्या है, सी आपका करेक्ट है, चौबीस दशमलव आठ आठ सेंटीमीटर। ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद है कि बिल्कुल आपको समझ में आ गया है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते रहिए। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 26 का सोल्यूशन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 का सॉरी 26 था, क्वेश्चन नंबर 27 का सोल्यूशन देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 27 का सोल्यूशन कैसे किया जाएगा। ठीक है, देखिए प्रश्न नंबर 27 है, यहाँ पर 26 तक हो चुका है। प्रश्न नंबर 27 देखिएगा, कह रहे कि लकड़ी के एक लंबवृत्तीय शंकु की ऊंचाई, लकड़ी का एक लंबवृत्तीय शंकु है जिसकी ऊंचाई 15 सेंटीमीटर है तथा आधार की त्रिज्या जो है कि आपकी 6 सेंटीमीटर की है। कह रहे कि शंकु को ठीक इतना काटा जाता है कि उसी ऊंचाई का एक समबाहु त्रिभुज का आधार पिरामिड बन जाता है। शंकु और पिरामिड के आयतनों का अनुपात कितना होगा। देखिए जो हाइट है, हाइट को जो पिरामिड जो है, पिरामिड को जो है कि ऐसे बनाना है, यानी शंकु को ठीक इतना काटा जाता है, यानी शंकु को इस प्रकार काटना है कि जो पिरामिड आपका बनेगा उसी हाइट का जो है कि आपका पिरामिड भी, यानी कि शंकु का जो ऊंचाई है, यानी कि दोनों की हाइट जो है आपकी क्या होनी चाहिए, बराबर। यानी कि जो शंकु बने, शंकु की जो जितनी भी हाइट है, शंकु की हाइट 15 है तो यह जो पिरामिड बनेगा, पिरामिड की भी हाइट कितनी होगी, 15, यानी कि दोनों की हाइट आपकी सेम होनी चाहिए। ठीक है, लेकिन इसमें दे रहा है कि शंकु का आधार जो है, आधार जो है शंकु का, यहाँ पर देखिएगा आधार यानी किसका, शंकु का जो आधार है आपका कितना दिया हुआ है, 6। शंकु का आधार कितने का है, आधार की त्रिज्या 6 सेंटीमीटर की है, आधार की त्रिज्या कितनी है, 6 सेंटीमीटर की है। इसके बाद कह रहा है कि और ऊंचाई जो है 15 सेंटीमीटर, ऊंचाई 15 सेंटीमीटर हो गया। इसके बाद कह रहा है कि शंकु का व्यास, शंकु का जो है कि शंकु और पिरामिड का अनुपात कितना होगा। तो यहाँ पर देखिए लिखा गया है शंकु के पिरामिड और आयतनों का अनुपात आपका बराबर होगा शंकु का आयतन बटा में क्या, पिरामिड का आयतन। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम लोग सोल्यूशन करेंगे तो इससे हम लोग लेना देना नहीं, हम लोग आयतन पहले मैं निकाल कर जो है सोल्यूशन किया हूँ पहले। ठीक है, यहाँ पर हम लोग फार्मूला डायरेक्ट रखेंगे, इसी फार्मूले पर जो है डायरेक्ट रख करके हम, हम लोग जो है कि मान निकाल लेंगे। ये आपका एक शंकु था, ठीक है, जिसका आधार जो है आपका कितने, आधार जो है कितने का है, 6 का है। आधार आपका आधार की त्रिज्या, त्रिज्या आप कितने की है, छः की है, ठीक है ना। त्रिज्या कितने की है आपकी, छः की, तो यहाँ पर छः रख दिया गया है, यहाँ से समझ लीजिएगा। अब इसके बाद कह रहा है कि आधार की त्रिज्या छः सेंटीमीटर से शंकु का आयतन यानी कि अनुपात आपको फाइंड करना है। तो देखिए ये जो आपका यहाँ से आपका जो शंकु बनेगा ये आपका साठ का पूरा बनेगा, कितने का, साठ का, और इसके केंद्र पर यानी कि ये जो आपका केंद्र है यदि इस पे इसके शीर्ष से यदि इस भुजा पर यानी ए बी भुजा पर लंब डालेंगे तो ये आपका पूरा साठ का बनेगा। शंकु पे जो ये एंगल बनता है आपका कितने का, साठ का बनता है, ठीक है ना। आ, ऐसे भी नहीं तो ये कैसा त्रिभुज आपका बन रहा है, समबाहु त्रिभुज बन रहा है। कैसा त्रिभुज बन रहा है, समबाहु त्रिभुज। तो ये जो आपका समबाहु त्रिभुज बन रहा है तो ये पूरा साठ का होगा, ये भी पूरा साठ का होगा, ये भी कितने का होगा, साठ साठ का होगा कि नहीं होगा। और इससे जो है कि इस पे जब लंब डाल दिया गया है तो आपका टोटल ये कितने का होगा, तीस का होगा कि नहीं होगा, तीस का होगा। और ये जो केंद्र है इसके शीर्ष से यानी कि जो ये आपका केंद्र है इसके शीर्ष से इसको, इसको शीर्ष से इसको, इसके शीर्ष से इसको मिला दिया गया है और वही आपका क्या बना है, एक पिरामिड बना है, ठीक है। ये क्या बना है, पिरामिड बना है। तो इसके हम लोग त्रिज्या पता है, त्रिज्या आपको पता है कितनी है, छः सेंटीमीटर है शंकु की त्रिज्या। तो यहाँ पर आइए, तो शंकु का आयतन यहाँ पर एक बार और समझ लीजिए, केंद्र से यहाँ से बांध दिया गया पहले और यहाँ से यहाँ तक जो है कि शीर्ष पे लंब डाला गया। तो लंब जब, जब डाल दिया गया है तो दो बराबर भागों में इसको बांट देगा। तो मान लेते हैं ये टू ए है तो ए हो गया है, दोनों बराबर भाग। इसके बाद ये पूरा साठ का है तो ये पूरा आपका कितने का होगा, पहले ये समझिए, पूरा आपका ये एक सौ बीस का होगा कि नहीं होगा। और ये पूरा आपका एक सौ बीस का बन गया तो इसका अर्धक किया गया तो ये आपका साठ का हुआ, ठीक है। ये आपका कितने का हुआ, साठ का। तो यहाँ पर मैं सोल्यूशन कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैं सोल्यूशन करा दिया हूँ। देखिए यहाँ से जब लंब डाल डाला जा रहा है तो ये आपका पूरा एक सौ बीस का था, अर्धक किया तो ये साठ का बना कि नहीं बना। अब देखिएगा जरा, ये साठ का हो गया। हम लोग ए बी ए भुजा निकाल लें, ए बी ए पूरा भुजा निकाल लें तो आसानी से हम लोग फाइंड कर सकते हैं। अब यहाँ से ये आपका छः का है, ये साठ का है, तो साइन साठ डिग्री बराबर होता है ए डी बटा में क्या, ओ ए, यानी कि आपका ए डी बटा में क्या, ओ ए, ये आपका बनेगा। यानी कि इस एंगल के लिए लेंगे तो ये लंब होगा, ये क्या होगा, आपका कर्ण होगा। तो यहाँ से आपका ए डी का मान निकाल दिया गया है, तो ए डी का मान आपका फाइंड हुआ है तीन कड़ी में कितना, तीन, जहाँ पर ओ ए का मान कितना रखा गया है, छः है, तो तीन कड़ी में तीन हो गया। और ये ए डी आपका तीन कड़ी में तीन है और दोगुना करेंगे तो ए भी पता हो जाएगा, तो दोगुना कर दिया गया तो छः कड़ी में कितना हो गया, तीन। और यहाँ से आ जाते हैं शंकु का आयतन बराबर हो जाएगा एक बटा में तीन पाई आर स्क्वायर एच, और बटा में एक बटा में तीन क्षेत्रफल, आधार का क्षेत्रफल, यानी कि ये आधार का क्षेत्रफल और इंटू क्या, हाइट। तो हाइट दोनों की सेम है, ठीक है। और ये एक बटा में तीन से एक बटा में तीन क्या होगा, कट जाएगा। तो पाई कोष्टक में त्रिज्या शंकु के लिए कितनी है, छः है, छः छः के छत्तीस, यानी छः का स्क्वायर हो जाएगा बटा में। अब इसका क्षेत्रफल, आधार का जब क्षेत्रफल निकालेंगे, ठीक है, तो आपका होता है करने में तीन बटा में चार और भुजा का क्या, स्क्वायर। तो यहाँ से आपका हो जाएगा छः छः के छत्तीस पाई हो गया, और यहाँ से इसका भुजा रख, आप भुजा आपकी फाइंड हो गई है छः करने में कितना, तीन, तो इसका स्क्वायर कर देंगे तो आपका छत्तीस बटा में आपका इतना हो गया।
ठीक है, छः छः छत्तीस हो जाएगा, गुणे करनी में, करनी में तीन का स्क्वायर करेंगे तो तीन हो जाएगा, छत्तीस से छत्तीस कट गया, पाई गुणे ये चार ऊपर चला जाएगा, गुणे चार हो गया, और ये तीन एकम तीन करनी में तीन हुआ, और चार चार एकम चार पाई हो जाएगा बटा करनी में तीन। और यहाँ से हम लोग का अनुपात फाइंड करें तो हम लोग का हो जाएगा चार संबंध है तीन करनी में कितने का, तीन का, यानी कि ये रहा आपका क्या, यानी कि आयतनों का ये क्या रहा अनुपात, किसके, शंकु और पिरामिड के लिए आयतनों का ये अनुपात है, ठीक है। तो हम लोग जो है कि आंसर की बात कर लें तो यानी कि हम लोग ऑप्शन की बात कर लें, ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, तो आपका चार पाई संबंध है तीन करनी में तीन, हम लोग का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट मिल रहा है। ऑप्शन नंबर क्या है, बी आपका करेक्ट। उम्मीद होगी ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से जो है कि फाइंड किया गया है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस के तरफ। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का सोल्यूशन कैसे करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं प्रश्न नंबर जो है कि उनतीस को। बहुत ही सिंपल है, सिर्फ आपको समझना है और यदि समझ जाते हैं तो आप खुद सोल्यूशन कर सकते हैं। कह रहा है कि एक, एक पानी की बाल्टी तीस सेमी ऊंची है, ठीक है। एक पानी की बाल्टी है, देखिए यहाँ पर मैं बाल्टी बना दिया हूँ, ठीक है ना, ये बाल्टी जो है अच्छा बना हुआ है, ठीक है। और ये कह रहा है कि तीस सेमी में ऊंचाई है, मुंह तथा पेदी के व्यास क्रमशः बयालीस और चालीस चौदह सेंटीमीटर है, उसके निर्गत के चा, चादर लगेंगे, यानी कि इसके निर्माण के लिए जो एक चादर की निर्माण में चादर कितनी लगेगी, यानी कि जो निर्माण आप करेंगे, ठीक है, यानी तीस सेमी आपकी हाइट होनी चाहिए, ऊपर का जो है कि व्यास आपका जो है कि बयालीस सेंटीमीटर का होना चाहिए और जो है कि नीचे का व्यास जो है आपका चौदह सेंटीमीटर का होना चाहिए। तो ये कह रहा है कि आपका कितना जो है कि चादर लगेगी, यानी कि इसके निर्माण यानी बाल्टी के निर्माण में जो है कि कितना चादर लगेगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए बहुत ही सिंपल तरीके से हम लोग हल करेंगे। यहाँ पर मैं बाल्टी बना लिया हूँ और इस जो बाल्टी की हाइट है, देखिए हाइट जो है यहाँ से यहाँ तक, ये जो आपकी बाल्टी की हाइट है कितनी है, तीस मीटर की है, तीस सेंटीमीटर की है, ध्यान दीजिएगा। और जो पूरा ये व्यास है, ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, ये पूरा व्यास आपका, नीचे वाला व्यास आपका कितने का है, चौदह सेंटीमीटर का है, और ऊपर का जो व्यास है फ्रेंड्स आपका जो है आपका बयालीस सेंटीमीटर का है। कितने का है, बयालीस सेंटीमीटर का। तो ऊपर वाले को हम लोग कैपिटल आर बोलते हैं और नीचे वाले को क्या, स्मॉल are हम लोग इंडिकेट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर समझिए ये हाइट हम लोग पता हो गई। अब जरा समझिएगा, इसकी जो त्रिज्या हम लोग निकालेंगे तो पूरा व्यास चौदह का है तो त्रिज्या आपका सात का हो जाएगा, ऊपर वाला बयालीस का है तो त्रिज्या कितने की हो जाएगी, इक्कीस की होगी कि नहीं होगी, यानी कि ये त्रिज्या कैपिटल आर बराबर इक्कीस हो जाएगा और स्मॉल are बराबर कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। ये समझ में आया। लेकिन जितना आपका जो है कि संपूर्ण पृष्ठ होगा, जितना इसका जो है कि पूरा संपूर्ण पृष्ठ होगा उतना ही आपका चादर लगेगा, ठीक है। यानी कि ये कह रहा है कि निर्माण में चादर कितनी लगेगी। तो चलिए हम लोग फार्मूला यहाँ पर रख लेते हैं संपूर्ण पृष्ठ के लिए। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ पहले, ठीक है, तो देखिएगा फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर लिख लिया हूँ कि संपूर्ण पृष्ठ यदि फाइंड करना हो तो आपका ये फार्मूला, क्योंकि एक छीनक बनना है तो छीनक का संपूर्ण पृष्ठ का फार्मूला आपका ये होता है कि नहीं होता है, आप लोग खुद पता होगा, ठीक है। तो यहाँ पर समझिए, तो यहाँ पर हम लोग का हो जाएगा पाई कोष्टक में आपका कैपिटल आर पता है, स्मॉल आर पता है, लेकिन एल जो है आपकी ये तिर्यक हाइट जो है मेरे प्यारे दोस्तों, तिर्यक हाइट जो है एल आपका पता नहीं है। तो हम लोग जानते हैं कि एल बराबर होता है अंडर रूट में एच का स्क्वायर प्लस क्या आर का स्क्वायर। ये आपका जो है शंकु के लिए प्रयोग किया जाता है। लेकिन यहाँ पर तिर्यक ऊंचाई हम लोग ऐसे फाइंड नहीं कर सकते हैं, जब तक इसमें आपका शंकु बनेगा नहीं तब तक आपकी तिर्यक हाइट, तिर्यक ऊंचाई जो है, तिर्यक लंबाई जो है आपकी पता नहीं होगी। यहाँ पर देखिएगा, यदि हम लोग यहाँ से इस पर सीधा एक लंब डाल दें, यहाँ से ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर ध्यान देंगे तो बिल्कुल आपको समझ में आ जाएगा, ऐसा नहीं है कि नहीं समझ में आ जाएगा, आएगा ये पूरा। तो अब देखिए ये जो आपका बना हुआ है, ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, ये जो आपका ग्राफ बना हुआ है, आपका चित्र ऐसे बन गया, ठीक है। मैं इसको प्लाट दे रहा हूँ भाई, इसको मैं क्या कर रहा हूँ, प्लाट दे रहा हूँ। ये आपका इक्कीस है, ये इसको मैं प्लाट दे रहा हूँ तो आपका ऐसे बन जाएगा, आपका ऐसे बन जाएगा। देखिए ये जो आपका सिरा है ना, ये थोड़ा टेढ़ा बन गया है, इसको थोड़ा हम सीधा बना लेते हैं भाई, ठीक है। आ, ये आपका थोड़ा मैं बड़ा बना लेता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। ये आपका एक शंकु बना कि नहीं बना, शंकु बना। देखिए अब देखिए ये इतना जो भाग है, ध्यान दीजिएगा मैं कितना भाग लिया हूँ, इतना ये वाला जो हिस्सा है एक शंकु बनना है कि नहीं बनना है, तो मैं इसको ऐसे घुमा दूंगा तो ऐसे बन जाएगा। यहाँ पर देखिएगा इतना सात है तो इतना ही सात होगा कि नहीं होगा, यहाँ से यहाँ तक सात हो गया। लेकिन ये शंकु का जो आधार है, ये, ये जो आधार है यदि हम लोग पता हो जाए तो आसानी से फाइंड कर सकते हैं। चलिए तो कैसे फाइंड करेंगे जरा ध्यान दीजिएगा। ये आपकी हाइट हो गई यहाँ से। अब देखिए तो यहाँ से देखिएगा ये आपका इतना हुआ ना, अभी ये जो बना हुआ है ये आपका अर्ध, ये वाला अभी हिस्सा ये छुटा हुआ है, ठीक है, ये आपका इतना हिस्सा है, आपका ऐसे बनेगा कि नहीं बनेगा, ठीक है, आपका ऐसे, और यहाँ से हम ऐसे मिला देंगे, ठीक है, मिला देंगे ना। लेकिन ऐसे हम मिलाएंगे नहीं, यहाँ पर जो है कि हिस्सा ही इतना बना हुआ है तो हम लोग इसका त्रिज्या फाइंड करें, क्योंकि ये आधा हिस्सा है। शंकु का कितना है, आधा हिस्सा ये है, शंकु का ये कितना हिस्सा है, आधा, ये जो बना हुआ है शंकु का आधा हिस्सा है, देख रहे हैं ये पूरा लंब है तो ये शंकु का आधा हिस्सा है, ठीक है। तो आप लोगों का ऐसा बना, ये क्या ऐसा बन गया कि नहीं, देखिए मैं फिर से बना दे रहा हूँ, आपका ऐसा बन गया, ठीक है, ऐसे जो है कि आपका आधा हिस्सा बन गया, और इधर भी हम लोग एक जोड़ देंगे तो ये आपका जो है कि आपका क्या बन जाएगा, शंकु बन जाए कि नहीं। तो ये आपकी हाइट आपकी कितनी है, तीस की है हाइट, ये ये हाइट आपकी तीस की है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे थोड़ा, ठीक है, ये हाइट तीस की हो गई। लेकिन हम लोग को यहाँ से यहाँ तक ये त्रिज्या काम करें, क्योंकि शंकु का ये अर्ध बना हुआ है, यानी कि अर्ध ये आधा है शंकु का, यानी कि यहाँ से यहाँ तक ये आधा हिस्सा ये ऐसे बना हुआ है, ठीक है, देख रहे हैं यहाँ पे।
अब ये सात का पता है और इतना हम लोग पता कर लें तो त्रिज्या मालूम हो जाएगी, और इक्कीस में से सात घटा देंगे तो इक्कीस में से सात घटा देंगे तो आपका कितना हो जाएगा, ये इतना आपका हो जाएगा क्या, चौदह हो जाएगा, जो आपकी ये काम करेगा क्या, त्रिज्या हो जाएगी। ये क्या काम, काम करेगा, त्रिज्या। ये नहीं कि आप यहाँ से ऐसे मिला देंगे तो ये पूरा हो जाएगा, ऐसे नहीं होगा। ये आप सात है ना तो इतना घटा देंगे, यानी कि ये जो है कि एक अर्ध शंकु, यानी कि ये जो है आधा शंकु, यानी कि ये हिस्सा ऐसे जो है कि आपका बनना है, ठीक है। तो हम लोग इतना हिस्सा पता कर लें तो ये त्रिज्या हो जाएगी कि नहीं, और त्रिज्या का दुगुना करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, व्यास हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है। तो ये आपकी चौदह हो गई, यानी कि इसकी त्रिज्या चौदह हो गई, हाइट कितनी तीस हो गई। उम्मीद होगी ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया है। तो यहाँ पर हम लोग चलेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पर मैं अलग से निकाल लेता हूँ ताकि डायरेक्ट यहाँ पर मान हम लोग पुट कर दें। तो एल बराबर हो जाएगा करणी में एच, हाइट कितने की है, तीस की है, तो तीस का स्क्वायर हम लोग कर देंगे और प्लस आर का क्या स्क्वायर, यानी कि त्रिज्या कितनी है, चौदह का क्या स्क्वायर, और हम लोग इसका स्क्वायर कर दें, इसका हम लोग स्क्वायर करते हैं तो आपका मिलता है, यानी तीस का स्क्वायर चौदह का स्क्वायर करके यदि जोड़ते हैं तो आपका हो जाएगा एक हज़ार छियानवे। आप सोल्यूशन करके देख सकते हैं। और इसका यदि वर्गमूल निकालते हैं दो करणी में आपका हो जाएगा दो सौ कितना चौहत्तर, ठीक है, दो करणी में दो सौ कितना चौहत्तर हुआ। तो एल तिर्यक ऊंचाई आपकी पता हो गई, यानी कि एल बराबर, अब यहाँ से मैं हटा दे रहा हूँ इसको, एल बराबर यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ दो करणी में दो सौ कितना चौहत्तर, ठीक है। यहाँ पर हम लोग आप पुट करेंगे मान, ठीक है। तो कैपिटल आर कितना था आपका, इक्कीस था, ठीक है फ्रेंड्स, प्लस स्मॉल आर आपका कितना था, सात था, और गुणे आपका यहाँ पर गुणे नहीं करणी में ले लीजिए, एल का मान कितना था, दो करणी में आपका था दो सौ चौहत्तर, प्लस आर कितना है, स्मॉल आर सात है तो सात सात कितना हो जाएगा, उनचास हो जाएगा, प्लस कैपिटल आर कितना है आपका, ध्यान दीजिएगा, कैपिटल आर आपका इक्कीस है तो इक्कीस का स्क्वायर करेंगे तो आपका हो जाएगा चार सौ इकतालीस पाई होगा कि नहीं होगा, यहाँ जो है मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं आप, तो पाई आपका हो जाएगा, बड़ा कोष्टक में इसको जोड़ देंगे तो आपका हो जाएगा अट्ठाईस हो जाएगा गुणे क्या दो, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आठ अट्ठाईस से दो में गुणा करेंगे तो आठ दूनी का सोलह का छह हो जाएगा, दो दूनी का चार और क्या छप्पन, यानी कि आपका कितना हो गया छप्पन हो गया, और करने में आपका हो गया दो सौ कितना चौहत्तर, प्लस इसको हम लोग ऐड कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा कितना, ये पाई आ, ये पाई नहीं है, ठीक है, दो सौ दो सौ चार सौ जो है कि कितना है इकतालीस, चार सौ इकतालीस और उनचास जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा चार सौ कितना नब्बे। देखिए नौ एक दस को शून्य हो गया और चार चार आठ एक नौ हो गया और ये चार चार सौ नब्बे हो गया। अब इनमें से कॉमन यदि हम लोग ले लेते हैं छप्पन और चार सौ जो है कि आपका नब्बे, यानी कि आप ऐसा कॉमन बताइए जिससे छप्पन भी कट जाए और चार सौ नब्बे कट जाए। तो यदि सात हम लोग कॉमन ले लें तो आपका बच जाएगा क्या, सात आठ छप्पन हो जाएगा, छोटा कोष्टक लगा लीजिए, सतवट है छप्पन आठ हो जाएगा, करनी में दो सौ चौहत्तर हो जाएगा, आप प्लस ये आपका चार सौ उनचास, सात सत्ते उनचास, यानी कि आप कितना हो जाएगा सत्तर। ये रहा आपका सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि जो हम लोग का वक्र पृष्ठ आपका संपूर्ण पृष्ठ जो निकलेगा, यानी कि आपका सात पाई कोष्टक में आठ करने में आपका दो सौ चौहत्तर और प्लस कितना सत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर आपका होगा। उम्मीद होगी फ्रेंड्स ये समझ में आ गया होगा। लेकिन एक बात याद रखिए, ये आप याद रखिएगा कि ये आपका अर्ध शंकु आपका बन रहा है, यानी कि ये आधा हिस्सा यहाँ पर बनाया था ना, ये आधा ही हिस्सा ऐसे बन रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं, उम्मीद समझ में आ रहा है। और ऐसे समझ में नहीं आता है तो अर्ध शंकु को यदि नहीं लेना चाहते हैं तो एक बात और याद रखिए, ये आपका लंब डाला जाता है, 90 डिग्री का कोण बनना है कि नहीं बनना है, तो और उससे आसानी से आप निकाल सकते हैं। तो अर्ध शंकु नहीं लेंगे तो चलिए आप जो है कि एक त्रिभुज ये बनना है कि नहीं बनना है, तो आप त्रिभुजे पे नहीं है तो हल कर लेंगे तो और ईजी आपको हो जाएगा। ये एक त्रिभुज बनना है कि नहीं बनना, 90 डिग्री का हुआ, और ये आपका जो है कि हाइट आपकी 30 की हो गई कि नहीं हो गई, आपको ये निकालना है एल, और आधार कितने का है 7, सॉरी आधार 7 का नहीं था, आधार कितने का था, ये 14 का था, ये 14 था ना ये, यानी कि ऐसे समझ लीजिए अर्ध शंकु यदि नहीं समझना चाहते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि आपका ये बन रहा है कि त्रिभुज, त्रिभुज समझेंगे तो और अच्छा रहेगा, हो सकता है अर्ध शंकु यदि बने तो आपका गलत भी हो जाएगा, यानी कि मिस्टेक हो जाएगा अर्ध शंकु यदि लेते हैं तो। यानी कि आप एक आपका ये त्रिभुज बनना है कि नहीं बनना है, ये त्रिभुज बनना है तो त्रिभुज से लेंगे तो आसानी से हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक की टोटल दूरी 21 है, यहाँ से यहाँ तक दूरी के साथ मालूम है, ये दूरी मालूम करने के लिए 21 में 7 घटाने कितना 14 हुआ, तो ये आधार 14 हुआ, लंब हो गया, ये कण आसानी से हम लोग फाइंड कर सकते हैं, जो आपकी तिर्यक क्या है ऊंचाई है। उम्मीद होगी बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। चलिए वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करते रहिएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 30 की तरफ कि क्वेश्चन नंबर 30 का सोल्यूशन हम लोग कैसे करेंगे। देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 30 को, ठीक है, वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर जो है 30 का सोल्यूशन हम लोग कैसे करते हैं, फटाफट करते हैं। चलिए देखिए प्रश्न नंबर 30 जो है बहुत ही सिंपल है, मैं यहाँ पर सोल्यूशन करा दिया हूँ, सिर्फ आपको समझना है, ठीक है। इसमें कहता क्या है, पहले का आयतन पहले निकालना है, इसके बाद जो वृद्धि हो रही है उसका आयतन निकालना है, और कितने परसेंटेज की कितने की जो है वृद्धि हो रही है, वृद्धि जो है कितने की हुई है उसको जो है कि आपको निकाल करके उसका परसेंटेज निकाल देना है। बहुत ही सिंपल है, लेकिन मैं यहाँ पर सोल्यूशन करा दिया हूँ क्योंकि ज़्यादा इसमें लिखेंगे तो हम लोग प्रोसेस ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि इसलिए जो है पहले ही मैं सोल्यूशन करा दिया हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए, ठीक है, और मुझे समझाने में भी आपको जो है परेशानी ना हो। चलिए कह रहे हैं कि यदि एक लंबवृत्तीय शंकु के आधार की त्रिज्या और ऊंचाई 20% बढ़ा दी जाए तो शंकु के आधार के आयतन में प्रतिशत कमी लगभग में होगी, ठीक है। देखिए यहाँ पर माना गया कि माना शंकु के माना शंकु के आधार की त्रिज्या आर मानी गई है और इसकी हाइट कितनी है एच, ठीक है। अभी देखिए आ, ये जो है आयतन हम लोग निकालेंगे पहली बार, तो जब वृद्धि नहीं हुई है तब उस समय देखते हैं आयतन कितना होगा। तो पहली बार हम लोग आयतन निकालेंगे कब, जब त्रिज्या आर है और आयतन एच है तो उसका आयतन होगा। पहली बार के लिए we one ले लेंगे आयतन, ठीक है। We one बराबर आपको एक बटा में तीन पाई आर स्क्वायर एच, क्योंकि ये आयतन का फार्मूला है और फार्मूला आप लोग जानते हैं कि आर है एच है तो आपको वही फार्मूला रह जाएगा। ये पहली बार का आयतन है, यानी कि जब वृद्धि नहीं हुई है तब का ये आयतन है, ठीक है। और जब वृद्धि हम लोग करते हैं तो कितना कितना की वृद्धि हो रही है जरा वो समझिए। जब त्रिज्या आर में ऊंचाई एच में कितने की वृद्धि हो रही है, बीस परसेंटेज की वृद्धि कर दी जा रही है, तो आखिर में देखते हैं कितना आपका होता है वृद्धि। तो त्रिज्या में यदि आर, त्रिज्या आर में वृद्धि करेंगे तो पहले आर थी प्लस बीस परसेंटेज की वृद्धि, तो यानी कि आर में बीस प्रतिशत का वृद्धि यानी बीस बटा में सौ होगा कि नहीं होगा, ये तो पता होगा ना। तो सौ से इसमें आर से गुणा करेंगे, बीस को जोड़ेंगे तो एक सौ बीस बटा में आर, जीरो से जीरो कट गया, दो पाँच दस हुआ, दो छके बारह हुआ, छः बटा में पाँच आर हुआ कि नहीं हुआ। और फिर उसी तरह से हाइट में भी बीस परसेंटेज की वृद्धि करेंगे तो वही प्रोसेस सेम चला, एच प्लस एच बीस बटा में क्या सौ। यहाँ से फिर करेंगे सौ एकम सौ बीस जोड़ देंगे तो एक सौ बीस एच बटा में क्या हो जाएगा सौ। फिर इसको भी डिवाइड करेंगे, दो पाँच दस, दो छके बारह, छः बटा में पाँच एच। उम्मीद है फ्रेंड्स बिल्कुल आपको समझ में आ जाएगा, बहुत ही सिंपल है ये, ठीक है, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप हम लोग समझ रहे हैं। दूसरी बार अब देखिए जब वृद्धि हो गई है तो अब उसके बाद जो है कि आपका आयतन कितना बढ़ रहा है हम लोग उसको फाइंड कर रहे हैं। तो यहाँ पर आयतन एक बटा में तीन पाई आर स्क्वायर होता है, लेकिन त्रिज्या आर इतनी फाइंड हुई है ना, तो ये त्रिज्या आर छः बटा में छः बटा में पाँच आर का स्क्वायर होगा कि नहीं होगा, गुणे हाइट होती है तो हाइट आपकी छः बटा में पाँच गुणे एच है, ठीक है फ्रेंड्स। उम्मीद है ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए एक बटा में तीन है तो एक बटा में तीन पाई है तो पाई रख दिए, एच है तो पहले एच में रख दिया हूँ यहाँ पर, ठीक है, एक ही साथ। अब छह के छत्तीस हो जाएगा, पाँच पच्चीस पच्चीस छत्तीस बटा में पच्चीस हुआ, गुणे छः बटा में क्या पच्चीस, अब छः बटा में पाँच। इसके बाद ये जो आपका फार्मूला है किसका फार्मूला है पता है ना, एक बटा में तीन पाई आर स्क्वायर एच, ये किसका मान निकला हुआ था यहाँ पे we one का, तो इसके जगह पर हम लोग वी वी वन जो है पुट कर दिए हैं, छः से मल्टीप्लाई पाँच से मल्टीप्लाई आपका हो जाएगा दो सौ सोलह बटा में क्या एक सौ पच्चीस, छः छः छत्तीस छत्तीस अठारह तीन इक्कीस होगा, क्योंकि एक सौ छः दो सौ सोलह बटा में क्या एक सौ पच्चीस, यानी कि ये आपका किसका है we to का है, यानी कि वृद्धि होने के बाद जो है, यानी वृद्धि जब हो जा रही है तो उस समय का ये आयतन है, यानी कि इतना आयतन हो गया। अब देखिए ये पहले आयतन इतना था, इसके बाद वृद्धि के बाद आयतन इतना हो गया है, तो देखते हैं कितने की जो है कि वृद्धि आखिर में हुई है। अरे भाई वृद्धि किसी का भी यदि आ, आपका कि, किसी की यदि भुजा हम बढ़ाते हैं त्रिज्या और आयतन जो बढ़ा है जितना परसेंटेज, तो उसमें तो उसके आयतन में वृद्धि होगा ही, तो कितने की वृद्धि हुई है वो देखिए, आयतन में वृद्धि डेल्टा, जब भी वृद्धि होती है तो उसको डेल्टा से इंडिकेट करेंगे या आई से भी आप लिख सकते हैं, यानी कि दूसरे का आयत, दूसरी बार का आयतन यानी वृद्धि होने के बाद का आयतन और माइनस क्या वृद्धि के पहले का क्या आयतन। तो यहाँ पर देखिए ये वृद्धि हो जाने के बाद का आयतन है, यानी कि वृद्धि जब हो गई है उसका आयतन इतना है, और ये वृद्धि के पहले यानी कि we one है तो we one हम हम लोग रख दिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है ना, we one आपका मान लेते हैं क्योंकि ये we one में है तो इसको we one में ले चलिए। अब यहाँ से देखिए इसको मान रखेंगे तो फिर आपका चेंजिंग करना पड़ेगा, इससे अच्छा है कि we one ही रहने दीजिए। इससे इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो इक्यानवे, इससे इसमें मल्टीप्लाई करेंगे घटाएंगे तो आपको इक्यानवे भी बटा में एक सौ पच्चीस, यानी कि इतने की टोटल आपकी वृद्धि हुई है, ठीक है। बीस परसेंटेज जब बढ़ा दिए हैं तो आयतन में इतने का वृद्धि हुआ है, और करेगी आयतन में जितने की वृद्धि हो रही है उसका लगभग में परसेंटेज मान कितना होगा, तो इसका परसेंटेज निकालेंगे तो आयतन में, में जो प्रतिशत वृद्धि, आयतन में वृद्धि बटा में पहले का आयतन, स्टार्टिंग वाला जो आयतन था ना वो रहना चाहिए, यानी आयतन में वृद्धि बटा में क्या पहले का आयतन, तो पहले का आयतन इतना था, आयतन में वृद्धि इतना था, तो पहले का आयतन we one मान लिया गया है, ठीक है। इसके बाद डेल्टा we का मान रखा गया है इक्यानवे भी बटा में एक सौ पच्चीस बटा में क्या we one है, we one से we one का हुआ कट गया, ये आपका सौ होना चाहिए, दस हो गया था कोई बात नहीं, सौ कर लेंगे, परसेंटेज निकालना है। और यहाँ से आपका हो जाएगा सौ से इक्यानवे में गुणा इक्यानवे सौ बटा एक सौ पच्चीस, और डिवाइड कर देंगे तो आपका होगा बहत्तर दशमलव आठ, ठीक है, कितना बहत्तर दशमलव आठ लगभग में लेना है तो आपको सिर्फ पॉइंट हटा देना है, यानी कि ये चीज पॉइंट के पहले वाला अंक लेना है तो ये पाँच से अधिक है तो इसमें एक क्या होगा जुड़ जाएगा, तो ये दो है तो कितना होगा तीन परसेंटेज लगभग में, ठीक है। लगभग में जो वृद्धि हुई है कितने परसेंटेज की, तीस परसेंटेज की, सॉरी तिहत्तर परसेंटेज की वृद्धि हुई है। और हम लोग ऑप्शन की जरा बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर तीस का जो है कि ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट हो रहा है, तिहत्तर परसेंटेज, ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर क्या है सी आपका करेक्ट हो रहा है तिहत्तर परसेंट, ठीक है। उम्मीद होगी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है, आयतन में जो परसेंटेज, आयतन में जो एक वृद्धि हो रही है तिहत्तर परसेंट की वृद्धि हो रही है, ठीक है फ्रेंड्स। उम्मीद होगी बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से स्टेप बाय स्टेप हम लोग समझे हैं आसानी तरीके से, ठीक है। ये थोड़ा प्रोसेस बढ़ता है, कोई बात नहीं, आपको समझना है तो भाई प्रोसेस किस तरह से बढ़ेगा, ठीक है ना। या मैं डायरेक्ट कर दूंगा तो आपको समझ में आएगा भी नहीं, स्टेप बाय स्टेप हम लोग समझे तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ भी गया होगा और आप कभी भी भूल भी नहीं सकते हैं, ठीक है, यदि आपको अच्छी तरह समझ में आ जाता है तो, ठीक है। तो चलिए बहुत अच्छा, यदि समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक एक जरूर कर दें। चलिए बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर इक्कीस के तरफ। क्वेश्चन नंबर इक्कीस का जो है सोल्यूशन हम लोग कैसे करते हैं, कहीं भी मिस्टेक हो गुणा भाग में तो आप लोग सही कर लेंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर इकतीस के तरफ। देखिएगा यहाँ पर दो क्वेश्चन एक साथ लिए गए, ठीक है, सोल्यूशन भी मैं करा दिया हूँ, ठीक है, क्या क्योंकि दो क्वेश्चन एक साथ है, सिर्फ आपको समझना है, बहुत ही सिंपल है। कह रहे हैं कि एक शंकु तथा एक बेलन के आधार तथा पृष्ठीय क्षेत्रफल समान है, यदि बेलन की ऊंचाई दो मीटर है तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई आपकी क्या होगी। बहुत सिंपल है, देखिए बेलन की ऊंचाई हाइट बराबर कितना दिया है बेलन का, दो मीटर का दिया है, ठीक है। तो इसमें कह रहा है कि जो उनका आधार तथा पृष्ठीय क्षेत्रफल समान है, यानी कि बेलन का और शंकु का जो आधार है और पृष्ठीय क्षेत्रफल जो है दोनों का क्या है, समान। तो आपको फाइंड करना है क्या, तिर्यक ऊंचाई आपकी फाइंड करनी है। तो देखिए जब उनका वक्र पृष्ठ, दोनों का वक्र पृष्ठ जब समान है तो यहाँ पर लिखा गया है बेलन का वक्र पृष्ठ बराबर क्या, शंकु का वक्र पृष्ठ, ठीक है। अब आप समझिए ग्राफ कैसे बना होगा। आप यही सोच रहे होंगे कि आखिर में ग्राफ कैसे बना होगा कि आपका ऐसे दे रहा है, ये आपका बेलन है ना, ये आपका बेलन हो गया और इसी पे जो है यहाँ पर सपोर्ट मान लीजिए इसके केंद्र पर, ठीक है, या यहीं से इसके केंद्र से, इसके केंद्र से जो है कि ऐसे जो है कि आपका एक क्या बनाया गया, शंकु बनाया गया, ठीक है, समझ में आ रहा है। और ये कह रहा है कि बेलन का जो वक्र पृष्ठ है शंकु के वक्र पृष्ठ के क्या है, बराबर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि बेलन का वक्र पृष्ठ बराबर क्या, शंकु का वक्र पृष्ठ। वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल समान है। यदि बेलन की ऊंचाई दो मीटर की है तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई आपकी क्या है, ऐसे आप बना लेंगे, ठीक है ना। शंकु की क्या निकालना है, तिर्यक ऊंचाई आपको फाइंड करना है। तो यहाँ पर बेलन का वक्र पृष्ठ बराबर क्या, शंकु का वक्र पृष्ठ, जब दोनों का पृष्ठ बराबर है तो बराबर ही होगा। अब यहाँ पर टू पाई आर होता है बेलन के लिए, शंकु के लिए होता है pi R L, two pi R से सॉरी पाई आर से पाई आर कट जाएगा, दो हो गया। हाइट इसकी कितनी है, हाइट इस बेलन की है दो की, ये पूरी हाइट कितनी की है दो गुणे दो हो गया इंटू क्या एल, तो एल बराबर के दो दूनी के चार, यानी कि जो एल है यानी कि तिर्यक जो ऊंचाई है शंकु की, ये जो तिर्यक ऊंचाई है शंकु की कितनी हो जाएगी चार। उम्मीद होगी फ्रेंड्स बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा कैसे हम लोग फाइंड किए हैं, ठीक है। यहाँ पर एल बराबर कितना चार मीटर का हुआ कि नहीं हुआ, और हम लोग इसमें ऑप्शन की जरा बात करें तो ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो रहा है, एक क्वेश्चन नंबर इकतीस का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो रहा है, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं जरा इसमें भी बत्तीस क्वेश्चन को समझते हैं। कह रहे हैं कि एक सर्कस का एक तंबू दो मीटर ऊंचा है तथा बेलन और शंकुआकार, यदि उनका व्यास तीस सेंटीमीटर है तो तिरछी और तिरछी जो है ऊंचाई पच्चीस मीटर हो तो उनके कैनवास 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 जो है लगेगी, यानी कि कितना जो है कैनवास आपका लगेगा। एक जो कह रहे हैं सर्कस का एक तंबू, जैसे मान लीजिए सर्कस हो, ठीक है, सर्कस मैं बना देता हूँ, इसके सर पे बनाना पड़ेगा ना, तो यहाँ पर ही हम लोग बना लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। करें कि एक सर्कस का तंबू है, यहाँ पर एक बेलन का हो गया, इसके ऊपरी सेरा जो है आपका ये शंकु के आकार का ऐसे बन गया ना। इसके बाद क्या क्या दिया जरा समझिए। करें कि तंबू की तंबू दो मीटर ऊंचा है तथा बेलन आकार और जो है तंबू दो मीटर ऊंचा है, दो मीटर ऊंचे एक बेलन आकार और फिर कैनवास लगा, यदि इसमें इतना इतना है तो आपका वो कितना होगा, ठीक है। देखिए इसमें जो हाइट इसकी है टोटल यहाँ से यहाँ तक हाइट है कितनी, दो मीटर की है, ये अब कितना हो गया, दो मीटर हो गया बेलन के लिए, ठीक है। इसके बाद कह रहा है कि व्यास आपका यहाँ से यहाँ तक, देखिए ये व्यास आपका कितना है, तीस मीटर का है, तो त्रिज्या कितने की हो जाएगी, पंद्रह की होगी कि नहीं होगी। तो आसानी से हम लोग निकाल सकते हैं। आपको कैनवास का जो कैनवास निकालना है, कैनवास बराबर बेलन का वक्र पृष्ठ बराबर क्या, शंकु का तिर्यक पृष्ठ, ठीक है। शंकु का क्या निकालना है, तिर्यक पृष्ठ। अब समझ यहाँ से जो है कि समझ लीजिए ये आपका कोई शंकु है, लेकिन शंकु ये बनाने नहीं, पिरामिड है नहीं, ये शंकु को जो है शंकु का ये तिर्यक पृष्ठ निकालना है आपको, तिर्यक पृष्ठ आपका कितना होगा वही आपको फाइंड करना है। जबकि दे रहा है कि तिर्यक ऊंचाई आपका जो है पच्चीस, इसका तिर्यक ऊंचाई कितने का है, पच्चीस मीटर का है, तो आसानी से हम लोग फाइंड कर सकते हैं। त्रिज्या पता हो गई, त्रिज्या पता हो गई, इसकी हाइट पता हो गई है, तिर्यक ऊंचाई पता हो गई है। तो यहाँ से कैनवास बराबर है बेलन का वक्र पृष्ठ प्लस क्या शंकु का तिर्यक पृष्ठ आपको पता करना है। तो टू पाई आर होता है बेलन के लिए, शंकु के लिए होता है क्या पाई आर एल। हम लोग अभी यहाँ पर जो है कि हम लोग फाइंड कर चुके हैं, यानी कि हम लोग सोल्यूशन कर चुके हैं। टू पाई आर यानी कि टू पाई आपका हो गया, आर का मान पंद्रह है, एच का मान हाइट आपकी बेलन के लिए दो है, त्रिज्या दोनों की एक ही काम करेगा, यानी कि पंद्रह सेंटीमीटर दोनों का, पंद्रह मीटर जो है कि दोनों के लिए काम करेगा, ठीक है। अब प्लस आपका पाई आर, पाई आर जो है पंद्रह है, पंद्रह भी उसका होगा ना, और गुणे क्या हाइट, तिर्यक ऊंचाई, एल तिर्यक ऊंचाई है आपकी कितनी है पच्चीस, तो पच्चीस रख दिया गया है। यहाँ पर समझिए पंद्रह दूनी के, पंद्रह दूनी के तीस, तीस दूनी के कितना साठ पाई हुआ, अब प्लस इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका तीन सौ पचहत्तर पाई होगा, और इन लोगों को जोड़ देंगे तो आपका होगा चार सौ पैंतीस पाई मीटर स्क्वायर। उम्मीद है फ्रेंड्स ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा, कोई भी आपको दिक्कत इन दोनों में नहीं है। चलिए बहुत ही बढ़िया, चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर तैंतीस का सोल्यूशन हम लोग कैसे करेंगे, चलिए फटाफट उसका भी सोल्यूशन हम लोग करके देखते हैं कैसे हम लोग सोल्यूशन कर देंगे, करेंगे क्वेश्चन नंबर तैंतीस का, ठीक है। तो जरा समझिएगा क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस सेम आपका प्रोसेस चलेगा। चलिए जरा सोल्यूशन करके देखते हैं। करें कि एक शंकु आकार तंबू के निर्माण के लिए दो सौ चौंसठ वर्ग मीटर कपड़ा लगता है, यानी कि वक्र पृष्ठ के बराबर भाई वक्र पृष्ठ हमको फाइंड करना है पाई आर एल से, ठीक है। अभी फाइंड किया गया है, वक्र पृष्ठ ही आपको निकालना है किससे, पाई आर एल से। शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल चाहिए, यानी कि पाई आर एल होता है, उसी फार्मूले से आपको फाइंड करना है, ठीक है। और बारह सेमी तिर्यक ऊंचाई है तंबू को बनाने के लिए, तंबू की ऊंचाई होगी, यानी कि तंबू बनाया गया है तो तंबू, उस तंबू की ऊंचाई क्या होगी आपको बनाना है, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पर एक बना देता हूँ, ये आपका तंबू है, ठीक है, जिसकी ये तिर्यक ऊंचाई आपकी कितनी है, बारह की है। अभी हम लोग को पता नहीं है, ये हाइट आपको पता करना है, लेकिन हम लोग को अभी त्रिज्या भी मालूम नहीं, त्रिज्या भी मालूम नहीं है और क्या हाइट भी पता नहीं है, तो हाइट भी हम लोग को पता करना पड़ेगा। लेकिन तंबू को जो है कि बनाने के लिए उतना ही कपड़ा लगेगा जितना उसका वक्र पृष्ठ होगा। तो हम लोग निकालते हैं क्या तंबू का पहले क्या वक्र पृष्ठ, यानी कि शंकुकार तंबू का वक्र पृष्ठ। तो हम लोग सिर्फ लिख लेते हैं वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, आपका वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, दो सौ चौंसठ दिया हुआ है, कोई बात नहीं। तो वक्र, वो शंकु का वक्र पृष्ठ होता है पाई आर क्या होता है, एल इक्वल टू हो जाएगा दो सौ चौंसठ आपका होगा। तो यहाँ से आपका त्रिज्या फाइंड करनी है ना, तो त्रिज्या, देखिए त्रिज्या ऊंचाई आपकी दी गई है, तो आपका त्रिज्या आर बराबर हो जाएगा, दोनों को बता हटा दीजिए तो दो सौ चौंसठ बटा में क्या पाई एल पहले कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो आर बराबर हो जाएगा दो सौ चौंसठ बटा में पाई का मान बाईस बटा में कितना सात गुणे त्रिज्या एल, त्रिज्या ऊंचाई कितनी है बारह। समझ में आ रहा है। अब यहाँ पर हो जाएगा, इसको पलट दीजिए पहले, यहाँ पर आर बराबर हो जाएगा आपका दो सौ चौंसठ गुणे ये सात ऊपर चला जाएगा, सात बटा में आपका हो जाएगा कितना बाईस, सॉरी बाईस गुणे क्या आपका बारह। तो बाईस कटा दीजिए तो आपका हो जाएगा बाईस से कम बाईस हो जाएगा, अब बाईस दूनी के चौवालीस, तो बारह कम बारह, यानी त्रिज्या आर बराबर कितना हो गया सात। देखिए यहाँ पर त्रिज्या पता हो गई कितने की सात, त्रिज्या पता हो गया, त्रिज्या ऊंचाई तो हाइट आप निकाल सकते हैं, हाइट एच बराबर से निकाल सकते हैं ना। यहाँ से एच बराबर हो जाएगा हाइट आपकी अंडर रूट में कर्ण का स्क्वायर यानी कि एक सौ चौवालीस हो जाएगा, प्लस आपका आधार का स्क्वायर साथ साथ कितना हो जाएगा उनचास। यहाँ पर क्या लंब, सॉरी लंब निकालना है ना, तो यहाँ पर माइनस होगा, आपका हाइट बराबर हो जाएगा अंडर रूट में घटा दीजिए तो आपका पाँच हो जाएगा, यहाँ पर तेरह हुआ, तेरह में से चार घटेगा तो आपका नौ हो जाएगा, यानी कि पंचानवे हुआ, कितना हुआ पंचानवे आपका हुआ, और मीटर में आपका दिया हुआ है। ऑप्शन की बात करें ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट मिल रहा है पंचानवे। ऑप्शन नंबर क्या है क्वेश्चन नंबर तैंतीस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट मिल रहा है पंचानवे, ऑप्शन नंबर सी यानी कि पंचानवे मीटर की आपकी हाइट होगी, टोटल आपका आंसर हुआ ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट मिला। ऑप्शन नंबर क्या मिला, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट मिला। ठीक है, उम्मीद होगी समझ में आ रहा होगा सभी प्रश्नों को, प्रश्न जो है कि सभी समझ में आ रहा है ना। चलिए समझ में आ रहा है तो कमेंट द्वारा जरूर बताएं, और हाँ वीडियो को लाइक जरूर कर दें यदि समझ में आता है तो, यदि समझ में नहीं आता है तो अनलाइक जरूर करते जाएं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। जरा हम लोग क्वेश्चन नंबर तैंतीस समझते हैं कि क्वेश्चन नंबर तैंतीस का सोल्यूशन हम लोग कैसे फटाफट करते हैं भाई। चलिए इस तरह से हम लोग करना है उसको भी, ठीक है ना। चलिए ये आपका तैंतीस रहा, इसके बाद हम लोग सॉरी हाँ ये तैंतीस रहा, इसके बाद चौंतीस पे भाई हम लोग चलते हैं। किस पे चलते हैं, चौंतीस पे हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस का सोल्यूशन क्या है जरा हम लोग समझते हैं। देखिए चौंतीस है, करें कि आ, उस शंकु का अर्धशीर्ष कोण क्या होगा जिसकी ऊंचाई तिर्यक ऊंचाई की आधी है। करे कि एक आपको शंकु बताना है, उसका अर्धशीर्ष बत, अर्धशीर्ष कोण बताना है, ठीक है। अर्धशीर्ष कोण यानी कि एक हम लोग पहले शंकु ये बना लेंगे, ये आपका शंकु हुआ हो गया। इसके बाद कह रहे हैं कि ये अर्धशीर्ष कोण यानी कि ये आपका शंकु थोड़ा टेढ़ा बन गया है, कोई बात नहीं, आप लोग सही बना लेंगे, ठीक है। आपको समझना है ना सिर्फ। ये आपका एक क्या हो गया, शंकु बन गया, ठीक है ना। शंकु ये कर रहा है, और यहाँ से अर्धशीर्ष यानी कि इस शीर्ष का क्या कर रहे हैं हम, आधा, ठीक है। मैंने ये आधा कर दिया यहाँ से, ये आधा हो गया। अब ये कह रहा है ये शंकु था ना, तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई आपकी एल होती है कि नहीं, लेकिन ये प्रश्न कर रहा है कि जो हाइट है शंकु की तिर्यक ऊंचाई की आधी है, तो हाइट जो ये तिर्यक ऊंचाई एल हो गई तो हाइट आपकी है ये हो जाएगी एल बाई क्या टू। लेकिन ये भी आपके प्रश्न में कह रहा है कि अर्ध शीर्ष का कोण क्या होगा भाई, ये जो आधा शीर्ष ये कटा हुआ है, ये आधा आधा बना हुआ है, तो ये थीटा मान लीजिए, ये भी क्या थीटा, ठीक है, यानी कि ये अर्ध शीर्ष यानी कि इसको सिर्फ फाइंड करना है, तो ये भी आपकी तिर्यक एल होगी कि नहीं होगी, ठीक है। तो अब समझिए, तो इसको नहीं लेना है, इसको भी ले लीजिए, कोई बात नहीं, इस कोण से या इस कोण से ले सकते हैं, किससे भी ले सकते हैं, लेकिन थीटा एंगल आप लोगों को पता करना है। तो इसके लिए देखिए अब हम लोग का कोण कैसे बना, ऐसे मैं घुमा दे रहा हूँ, ठीक है। देखिए मैं ऐसे घुमा देता हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए कि कैसे जो है ग्राफ मैं मैंने बना जो है कि मैं बनाया हूँ। आपका ऐसे बन गया, ऐसे बन गया भाई, ऐसे बन गया, यहाँ से इसका शीर्ष आधा कर दिया गया, ये आपका रहा भाई, और ये आपकी तिर्यक की एल हो गई भाई, और ये भी आपकी तिर्यक क्या होगी एल हो गई। और जो ये हाइट थी ना, ये हाइट वा कितना है एल बाई कितना है टू, यहाँ से एंगल थीटा बनना है भाई, यहाँ से एंगल क्या थीटा। अब देखिए ये आपका 90 डिग्री का है कि नहीं, तो इस कोण के सामने वाला ये लंब कहलाएगा, ये आधार कहलाएगा और क्या कर्ण, ठीक है, या इससे भी नीचे वाले से निकाल सकते हैं, सेम प्रोसेस। अब देखिए तो यहाँ पर हम लेकिन क्या कॉस थीटा बराबर, यानी कि आपका कॉस थीटा बराबर होता है आधार बटा में क्या कर्ण, तो आधार आपका है एल बाई टू, और बटा में कर्ण कितना है एल है, तो आपका एल से एल कट जाएगा, तो यहाँ से हो जाएगा कॉस थीटा बराबर बन गया वन बाई टू हुआ, तो थीटा बराबर कॉस में जो है कि वन बाई टू कितने डिग्री का मान है, कॉस में वन बाई टू जो है कितने डिग्री का मान है, साठ डिग्री का मान है, ठीक है फ्रेंड्स। उम्मीद होगी ये समझ में आ गया होगा, यानी कि जो अर्ध शीर्ष है आपका ये भी साठ का होगा, ये भी कितने का होगा साठ का होगा। तो हमें उम्मीद है कि आपको बिल्कुल समझ में आ गई होगी। और हाँ, हम लोग जरा ऑप्शन की बात कर लें मेरे प्यारे दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर बी हम लोग करेक्ट दिख रहा है, ऑप्शन नंबर क्या है बी हम लोग करेक्ट दिख रहा है, आप लोगों को भी दिख रहा होगा। चलिए हम लोग ये रहा क्वेश्चन नंबर जो है कि चौंतीस तक के प्रश्नों का सोल्यूशन, और ये आपका जो है कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट रहा। चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस से, पैंतीस का सोल्यूशन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस का सोल्यूशन हम लोग कैसे करते हैं फटाफट, चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस का भी सोल्यूशन हम लोग करके देखते हैं भाई, ठीक है। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते जाइए। देखिएगा फ्रेंड्स यहाँ पर जो रहा जो है कि ध्यान से समझिएगा, आप जो आपका जो है ग्राफ बना दिया गया सोल्यूशन भी मैं करा दिया हूँ, सिर्फ आपको समझना है किस तरह से जो है कि सोल्यूशन कराया गया है, और बिल्कुल मैं समझा दूंगा, ठीक है। यहाँ पर दिक्कत आपको थोड़ा सा भी नहीं होगा, ठीक है। समरूपता का आपको नियम याद होना चाहिए, त्रिभुज के समरूप में, समरूप त्रिभुज में जो हम लोग पढ़े थे आपको वही याद होना चाहिए, तभी आप सोल्यूशन कर सकते हैं, ठीक है, और आपको तभी समझ में आएगा भी। अब करें कि तीन मीटर ऊंचे ऐसा शंकुआकार डेरा बनाया गया है जिसमें दो मीटर ऊंचाई का व्यक्ति केंद्र से एक मीटर की त्रिज्या के वृत्त से सीधे खड़ा हो सके। अब ये कह रहे हैं कि ऐसे डेरे के लिए किरमित, किरमिच चाहिए। अब देखिए जितना आपका वक्र पृष्ठ होगा वक्र पृष्ठ के बराबर भी जो है कि आपका किरमिच चाहिए। यहाँ पर किया क्या गया, देखिए एक आपका शंकुआकार बना दिया गया है। ये आपका जो है कि यहाँ पर जो है कि हम बनाए हैं एक सेंटीमीटर, ये जो है आपका त्रिज्या इसकी कितनी है, एक की है। ध्यान दीजिएगा ये पूरा आपका ये है, ठीक है, त्रिज्या इसकी कितनी है, एक की है। एक सेंटीमीटर त्रिज्या पर घूम रहा है ना, त्रिज्या के वृत्ताकार से, हाँ एक सेंटीमीटर त्रिज्या के, ठीक है ना, ये वृत्ताकार है। यहाँ पर भी आप कितने का है, एक सेंटीमीटर, इससे कोई दिक्कत नहीं है, ध्यान दीजिएगा। अब समझिएगा, मान लेते हैं कि माना ओ बी, ओ और बी, ये जो पूरा ओ बी है, ओ बी मान लेते हैं कितने का है भाई, आर का। यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, आर। जरा ध्यान समझेंगे तो बिल्कुल आपको समझ में आ जाएगा। शंकु का पूरी ऊंचाई तीन है, जो हाइट लड़का खड़ा हुआ है दो मीटर के हाइट पे खड़ा हुआ है। यहाँ पर देखिए चूंकि त्रिभुज वी ओ बी, ध्यान दीजिएगा त्रिभुज वी ओ बी, ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, ये जो बड़ा वाला त्रिभुज है ये बिल्कुल आप ध्यान से समझिएगा, समरूपता का नियम आ रहा है। ये जो आपका ये बड़ा वाला त्रिभुज है इसमें एक और त्रिभुज बनाया है V O dash B dash, ये छोटा वाला त्रिभुज। दोनों त्रिभुज कैसे होंगे, समरूप होंगे। दोनों त्रिभुज कैसे होंगे, समरूप होंगे, ठीक है फ्रेंड्स, समरूप है। तो यहाँ पर समरूपता के नियम से आए हैं। वी ओ पूरी लंबाई बटा में क्या, ये जो है आपकी इतनी लंबाई वो, यानी कि वी ओ डैश। अब उसी तरह से इस तरह से कोई कुछ जो है कि कोई बात नहीं, यहाँ पर समझ में आ गया होगा। पूरी लंबाई बटा में क्या, ये जो शेष लंबाई बच जा रही है वो लंबाई is equal to O B, ध्यान दीजिएगा ओ बी, ये जो है पूरा ओ बी जो है बट, बटा होगा क्या, ओ डैश बी डैश। जिस तरह से आप बड़े वाले को लिखेंगे उसी तरह से छोटे वाले को भी आपको क्या करना है, लिखना है, तभी आपका जो है कि समरूपता का नियम लागू किया जाएगा। ये आपको समझ में आया। वी ओ, वी ओ कितने का है भाई, ओ का, सॉरी तीन का है वी ओ। ये वी ओ पूरी लंबाई कितने की है, तीन की है कि नहीं, लेकिन आपको वी ओ डैश चाहिए। वी ओ डैश इतनी लंबाई कितने की है, ये लंबाई कितने की होगी, ये पूरी तीन की है कि नहीं है, पूरे तीन की है, तीन में से ये दो, इतना दो मालूम है तो आपका एक का हो जाएगा। ये पूरी लंबाई कितने की होगी, एक की, तो वही यहाँ पर एक रखा गया है, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया होगा। Is equal to R O B, पूरा ओ बी ये त्रिज्या आपका मानी गई है। इसके बाद कर रहा है क्या, O dash B dash, O dash B dash ये कितने का है, एक का, आपका प्रश्न में दे रखा है, ठीक है। ये कितने का है, यहाँ से यहाँ तक एक का, प्रश्न में दे रखा है ना एक, तो यहाँ से आर बराबर कितना, तीन हुआ कि नहीं हुआ।
अब आवश्यक किरमिच जो लगेगा इसके वक्र पृष्ठ के बराबर लगेगा, किसके, वक्र पृष्ठ के बराबर ही लगेगा। तो यहाँ पर हो जाएगा पाई आर क्या, एल, पाई आर क्या हो गया, एल, ठीक है। तो यहाँ पर पाई आर एल निकालेंगे, जहाँ पर पाई आर हो जाएगा एल बराबर हम जानते हैं, पता हो, पता है कि कणी में एच स्क्वायर प्लस क्या होता है, आर का स्क्वायर होता है। तो मैंने यहाँ पर रख दिया है, एल को हटा करके यहाँ पर इतना रख दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। या बाईस बटा में सात रख दिया पाई का मान, त्रिज्या आपको पता ही है तीन की है, ठीक है, त्रिज्या तीन फाइंड कर दी गई है। और अंडर रूट में हो जाएगा एच स्क्वायर, पूरी हाइट, पूरी हाइट कितने की है, तीन की है, तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा प्लस त्रिज्या आपकी तीन है, तीन का स्क्वायर तीन तिली के नाम, ठीक है, तीन तिली के नाम, और ये आपका मल्टीप्लाई छाछठ हो जाएगा, तीन दूनी के छः, तीन दूनी के छः बटा में सात, कणी में आपका न प्लस ना हो गया, न न अठारह हुआ, कणी में अठारह हुआ, अठारह का वर्गमूल निकाल देंगे फ्रेंड्स तो तीन कणी में दो होगा, और इसका कणी में दो का मान रख करके, ठीक है, कणी में दो का मान रख कर मल्टीप्लाई कर देंगे, सात से डिवाइड कर देंगे तो आपका आएगा जो है कि चालीस दशमलव जीरो जीरो दो, चालीस दशमलव कितना, जीरो जीरो दो मीटर स्क्वायर, और वो निकटतम मान लेते हैं, यानी कि पॉइंट के पहले वाला मान लेते हैं, तो आपका सिर्फ कितना होगा चालीस मीटर स्क्वायर, यानी कि ये रहा क्या आंसर, यानी कि चालीस मीटर स्क्वायर का जो है किरमिच आपका लगेगा, जितना आपका जो है वक्र पृष्ठ है उतना, ठीक है। ये वक्र पृष्ठ, ये वक्र, ये जो आपका फाइंड हुआ है ना वक्र पृष्ठ है, और वक्र पृष्ठ के बराबर ही ये जो है कि आपका किरमिच लगेगा। तो उम्मीद होगी फ्रेंड्स ये बिल्कुल आपको समझ में आ भी गया होगा। और हम लोग ऑप्शन की बात कर ले तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट मिल रहा है। ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट मिल रहा है चालीस मीटर स्क्वायर का, ठीक है फ्रेंड्स। उम्मीद होगी बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। और हाँ, अभी तक का वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, कोई बात नहीं, चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस, जो कि आपका ये अंतिम क्वेश्चन है। तो देखिएगा मेरे प्यारे साथियों, हम लेकर आ गए हैं आपको जो है कि अंतिम क्वेश्चन में। और हाँ, अंतिम क्वेश्चन कैसे सोल्यूशन किया जाएगा जरा ध्यान में रखिएगा। और मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ, आप लोग भी पढ़ते रहिएगा। और हाँ, अभी तक का वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जाते जाते जरूर कर दीजिएगा। आप लोग लाइक करते नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं है, लाइक करते हैं कोई बात नहीं है, लेकिन हाँ लाइक करते हैं तो थोड़ा मोटिवेशन बढ़ता है, ठीक है ना, और समझाने में जो है कि मज़ा आ जाता है, कोई बात नहीं। चलिए क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखते हैं, जो कि आपका इस वीडियो का जो है कि अंतिम क्वेश्चन है। और अगले वीडियो में हम लेकर चलेंगे, आ, अगला जो है कि अध्याय चलेगा आपका सैंतीस, जो कि आपका गोला है। और जल्दी हम लोग जो है कि इस जो है कि आपका जो भी आपका ये चल रहा है सिलेबस आपका जल्दी समाप्त हो जाएगा मैथ वाला, ठीक है। चलिए ये आपका छत्तीस क्वेश्चन है जो कि आपका अंतिम है। कह रहे कि बीस सेंटीमीटर अर्ध व्यास के शंकु के, देखिएगा बीस सेंटीमीटर अर्ध व्यास, ये आपका एक शंकु मैंने बना दिया है जो 20 सेंटीमीटर का अर्ध व्यास का मतलब क्या, त्रिज्या ही ना, तो यहाँ से यहाँ तक त्रिज्या 20 हो गई, यहाँ से यहाँ तक क्या त्रिज्या, यानी कि ये कहने का मतलब अर्ध व्यास कह रहा है तो इसका मतलब कि वो त्रिज्या को बोल रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं। इसके बाद कह रहा है कि आधार के समांतर उसके अक्ष के मध्य बिंदु से, यहाँ पर देखिए ये आपको शंकु बना हुआ है ना, एक ये मध्य बिंदु यानी कि इस शंकु का मध्य बिंदु हम लोग ले लेंगे, मान लेते हैं यहाँ पर मध्य बिंदु मिल रहा है, ठीक है ना। इस यहाँ से जो है कि इसको क्या कर दिया जा रहा है, काट दिया जा रहा है। इसके बाद देखिए मध्य बिंदु में जब काटा जा रहा है तो ये जो हाइट होगी इस हाइट के बराबर होगी कि नहीं होगी, ऊंचाई तो बराबर होगी ना, यानी कि जो ये छिनक की ऊंचाई होगी ऊपर वाले शंकु की भी ऊंचाई उतना ही होगी, ठीक है, समझ में आ रहा है। चलिए बहुत बढ़िया। इसके बाद कह रहा है कि विभक्त किया जाता है तो दोनों भागों के आयतनों का अनुपात बहुत ही सिंपल है। देखिए ये जो है कि दोनों ऊंचाई बराबर होगी कि नहीं होगी, तो ऊपर वाला शंकु बना है, नीचे वाला क्या बन रहा है, छिनक बनना है ना। तो आइए यहाँ पे, यहाँ पे अभिष्ट आयतन देखते हैं भाई, अभिष्ट आयतन का अनुपात कर लेते हैं। अभिष्ट आयतन का अनुपात लिख लीजिए, ठीक है, यही अनुपात पूछ रहा है। तो फार्मूला बनता है क्या, ऊपरी भाग का आयतन, यानी ऊपरी भाग का आयतन हम सिर्फ लिखते तो आपको समझ में शायद न आता, इसीलिए लिख दिया गया ऊपरी भाग कोष्टक में क्या, शंकु का आयतन। समझ में आ रहा है। चलिए अभी यहाँ पर बटा में क्या, छिनक का आयतन, जितना छिनक है छिनक के आयतन से ऊपर ही जो है कि शंकु के आयतन में हम लोग क्या करना है, डिवाइड करना है। चलिए बहुत बढ़िया, समझ में आ जाएगा बिल्कुल। अब शंकु के आयतन का फार्मूला होता है एक बटा में तीन पाई आर स्क्वायर एच, और छिनक का भी आपको पता होगा पाई बटा में एच, पाई बटा में पाई एच बटा में क्या थ्री, क्वेश्चन में capital R square plus small R square plus small R R जो है कि और इंटू क्या, क्या कैपिटल आर, और जो स्मॉल are है नीचे वाले का, सॉरी कैपिटल आर नीचे वाले का है, स्मॉल are किसका है, ऊपर वाले का, स्मॉल are दस है, कैपिटल आर जो है आपका बीस है, ठीक है। देखिए हाइट तो दोनों की बराबर थी ना, तो यह ऊंचाई से ऊंचाई क्या होगा, कट जाएगा, पाई से पाई क्या होगा, कट जाएगा, एक बटा में तीन से एक बटा में तीन क्या होगा, कट जाएगा, कब कटेगा, जब पलटेगा तब, ठीक है। अब यहाँ से आपका बचेगा क्या, आर स्क्वायर बचा बटा में capital R square plus small R square plus capital R small R, ठीक है, होगा ना। यहाँ से मैंने मान पुट कर दिया है, स्मॉल are सौ दस है बटा में कैपिटल आर आपका बीस है, प्लस <clears throat> यहाँ से स्मॉल are दस है, इसके बाद प्लस स्मॉल are दस है गुणे क्या कैपिटल आर बीस है। यहाँ पर उम्मीद होगी दिख रहा होगा, दिख नहीं रहा है तो आप खुद मान रख, रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर कैपिटल आर यानी कि स्मॉल are दस का स्क्वायर करेंगे तो आपका सौ हो जाएगा, बीस का स्क्वायर चार सौ, दस का स्क्वायर दस हो जाए सौ हो जाएगा, बीस से जो है कि सौ दस में गुणा करेंगे तो दो सौ हो जाएगा, आ इन तीनों को जोड़ेंगे तो आपका सात सौ हो जाएगा, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो कट गया, एक बटा में सात, और अनुपात निकालेंगे मेरे प्यारे साथियों तो एक संबंध कितने का, सात का, यानी कि आपका जो मान निकला ना एक संबंध कितना हुआ, सात हुआ, ठीक है। उम्मीद होगी कि बिल्कुल समझ में आ गया होगा। और हाँ क्वेश्चन नंबर जो है कि छत्तीस का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट मिल रहा है, कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया, ऑप्शन तो कम से कम मिल गया हम लोग का। ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर डी आपका मिल रहा है। तो फ्रेंड्स आपसे एक ही रिक्वेस्ट रहता है कि हाँ जाते जाते वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, और हाँ अपने दोस्तों में शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। कब, यदि ज़्यादा भी आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तभी शेयर कीजिएगा, और हाँ वीडियो अच्छा नहीं लगता है तो अनलाइक जरूर करके जाइएगा, और अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स ये रहा आपके जो है कि छत्तीस तक के प्रश्नों का सोल्यूशन। उम्मीद होगी कि ये बिल्कुल आपको समझ में जितना भी सोलह प्रश्न बताए गए हैं इस जो है कि वीडियो में, तो आपको उम्मीद है कि बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। और हाँ, अभी तक का अच्छा लगा है वीडियो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और हाँ, अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़ा है चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़िएगा, साथ में घंटी को भी दबा दें ताकि जब भी वीडियो अपलोड की जाए आपको समय से नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।